में अभी तक वो गेंदबाजी नहीं कर पाए हैं बीपीएल में, जिसके लिए वो जाने जाते हैं। जहां तक ताल्लुक है इस NK SPORTS KHANDWAL का, अपने दोनों मुकाबले पहले वो हार चुकी है, उनके लिए बहुत ही अहम मुकाबला है। और RK FREE HIT ने अपना एक मैच जो कल खेला था वो भी उन्होंने भी गंवा दिया है। दोनों टीमों के लिए ये मैच बहुत इंपॉर्टेंट है। Short third man, short fine leg, backward point, cover, extra cover, mid off, square leg बगल में अंपायर के खिलाड़ी, दो खिलाड़ी सर्कल के बाहर नजर आ रहे हैं। खेल की शुरुआत होने जा रही है और समय वो चला है आठ बजकर तेईस मिनट। पहले पांच ओवर पच्चीस मिनट में खत्म करना है। पहली गेंद उछाल दिया गेंद को, पहली गेंद को पराग जाधव ने स्टैंड में छह रन। क्या शॉट खेला वहां पे, फिर से गेंद को आसमान में खेला है, इस मर्तबा शॉट फंस गया है, खिलाड़ी नीचे आए हैं, एक तुम्हारी एक हमारी। पराग जाधव टीम के कैप्टन सस्ते में डगआउट लौटते हुए।
कदाचित कमी पाहायला मिळाली. बाद होतोय आणि वैभव चेंडू खाली. सर वैभवचा विचार केला तर नुकताच अर्धशतक शतक त्याच्या बॅटमधून आपण पाहिलं. कोलिवलीकडून बिलॉंग करणारा खेळाडू आहे आणि त्याच्या हातामध्ये चेंडू विसावतोय. चांगली सुरू.
देखिए ग्रामीण क्रिकेट में आप, मैंने अक्सर देखा है कि छह गेंदों में छह सिक्सर लगाने वाले जब बीसी फोर फॉर्मेट में आए तो छह रन बनाना उनको भारी पड़ गया। ये बहुत बड़ा फॉर्मेट रहता है तेजस, और जब आप बीपीएल खेल रहे हैं तो आपको बहुत सारी चुनौतियां रहती। यही कारण है कि आप इसकी तुलना और क्रिकेट से नहीं कर सकते। ये है कि फॉर्म किसी भी खिलाड़ी का अच्छा रहता है तो बीपीएल में वो कामयाबी रहेगा। छह रन एक विकेट। ज्ञानेश्वर शिल्के विकेट की खुराक के साथ नए बैट्समैन सूरज केने जूनियर बल्लेबाजी को आए हैं। इस मरतबा छेड़खानी की थी वहां पर बीटवे। देखिए एमजे सुपर लीग में उन्होंने जो कैच पकड़ा था, best catch of the year, Suraj Kene Bawale, जिन्हें सूरज केने जूनियर भी कहा जाता है, दोनों सूरज हैं टीम में। ज्ञानेश्वर शिल्के ऑफ स्टंप के बाहर बेहतरीन स्क्वायर कट, क्लासिकल शॉट, दिलकश स्ट्रोक, चार रन।
सर पॉवर प्लेच्या षटकामध्ये षटकार चौकारांपेक्षा गॅप हेरणं कुठेतरी योग्य ठरतं आणि तो गॅप हेरलाय. गॅपमधून चेंडू ट्रॅव्हल बाउंड्रीच्या बाहेर चौकार.
ज्ञानेश्वर इस मरतबा हल्के हाथों से पुश किया, स्क्वायर ऑफ द विकेट, एक रन। सेंसिबल BATTING वहां पर, बहुत ही दिलकश स्क्वायर कट था। इस तरह के शॉट काफी नायाब रहते हैं क्रिकेट में। ग्यारह रन एक विकेट।
चांगली सुरुवात पहिल्या षटकामध्ये दुहेरी अंकामध्ये धावसंख्येने प्रवेश केलाय अकरा या अंकावर, म्हणजे सुरुवात चांगली आहे बॅटरची, म्हणायला हरकत नाही इथून.
गेंदबाजी के लिए तैयार होते हुए ज्ञानेश्वर शिल्के। आप देख रहे हैं महाराष्ट्र की सुपर से ऊपर लीग भिवंडी प्रीमियर लीग सीजन फोर में आप सभी का हार्दिक स्वागत। अल्ताफ बाली सर बीसी फोर, साथ ही साथ पॉइनियर स्पोर्ट और बीपीएल चेयरमैन मांगीलाल पालीवाल साहब की तरफ से। ज्यादा शफल किया था, ज्यादा शफल किया था वहां पे। हाउ इज दैट पूछा लेग बाय। आइए देखते हैं क्या कुछ हुआ था वहां पर। हालांकि बढ़िया निर्णय अंपायर का, कमाल की अंपायरिंग हुई है। ऑफ स्टंप के बाहर गेंद थी। एक ओवर की समाप्ति, रन बने बारह, विकेट गिरा है एक। NK SPORTS KHANDWAL टॉस हार के पहले बल्लेबाजी करती हुई।
निश्चित रूपाने चांगली सुरुवात BATTING ची इथून मात्र आपल्याला इथे मात्र पाहायला मिळते. सुरुवात दमदार झाली आहे. मी म्हटलं ना की पहिला वार हा लाख मोलाचा असतो आणि ती करायला कुठेतरी सुरुवात केली आहे. पहिल्या षटकामध्ये बारा या अंकावर धावफलक जाणं एक चांगली टोटल म्हणायला हरकत नाही आहे किंवा चांगल्या टोटलच्या दिशेने वाटचाल चालू करतात असं म्हणायला हरकत नाही आहे इथून मात्र टीमला.
अगला मैच एक और बड़ा match, Raees builder and developer versus Maggi eleven. What a match. एक और बड़े मैच की तरफ हम मुड़ेंगे।
नक्कीच चांगली मॅच पुढची आपल्याला इथून मात्र पाहायला मिळेल. इथे आपण पाहू शकताय ज्ञानेश्वरला आणले गेले गोलंदाजी ट्रॅकवर षटक क्रमांक द्वितीय हाताळण्याकरिता, कारण अर्थातच एकंदरीत जर का आपण बघितलं तर दुसऱ्या षटकामध्ये कुठेतरी धावा रोखायच्यात. जर का आपल्याला कमी धावांचं आव्हान घ्यायचं आहे ना, मग या षटकापासून सुरुवात करावी लागेल. त्याच मनसुब्यानं किंवा अनुमानानं आणलं गेले ज्ञानेश्वरला. भावे सर पाहू शकताय ज्ञानेश्वर जिम्मेदारी आहे. अ, मित्रांनो विनंती असेल की थोडंसं गेम स्पीडअप करायचं आहे आपण. धनराजला आणलं गेलंय, माफी असावी, क्षमस्व. यस, धनराजला आणलं गेलंय, ज्याच्या नावामध्ये धन आपल्याला पाहायला मिळतं, मग गोलंदाजीमधून धन कमवावं लागेल त्याला, कारण त्या पद्धतीने गोलंदाजी. विनंती असेल की थोडंसं गेम स्पीडअप करा मित्रांनो, अजूनही खूप साऱ्या मॅचेस.
कमाल के तेज गेंदबाज हैं,
यस, गोलंदाज तयार धनराज इथून मात्र सज्ज होतो षटकातील पहिला चेंडू डिलिव्हर करण्याकरिता. फर्स्ट बॉल, पहिलाच बॉल, स्ट्रोक चांगला आहे, क्षेत्ररक्षक तिथे मात्र तैनात, विकेट होईल पतन, फलंदाजाला परतावं लागेल.
फ्लैशी कवर ड्राइव खेला था, दूर से खेला था, एलिवेशन नहीं बना, कवर में फील्डर था, बढ़िया कैच। पहली गेंद पे विकेट लिया तो कप्तान कह रहे होंगे धनराज को कि आगरे में ताज है और बीपीएल में धनराज है।
निश्चित रूपानं म्हणायला हरकत नाहीये सर, किरणच्या हातामध्ये चेंडू विसावला गेला. कवाड गावाकडून बिलॉंग करताना आपण पाहताय. अ, निश्चित रूपानं आणि थोडी क-, कठीण असतात या पद्धतीने झेल, आणि अशक्यालाही शक्य करून दाखवले इथून मात्र किरण. कुमार गुंडला त्याच्या घरच्या मैदानामध्ये म्हणायला हरकत नाहीये, कारण त्या गावातून बिलॉंग करतोय, भिनार गावातून, आणि त्याच गावामध्ये हे मैदान एक चांगला अनुभव असावा या मैदानाचा, आणि त्याच मैदानावर त्याची झेल जाते.
देखिए अपने घरेलू मैदान पर कुछ भी नहीं कर पाए, शून्य का चश्मा पहन के लौटे कुमार गुंड। नए बैट्समैन जीतू माली, ये कमाल के टच में है, पहले मैच में भी अच्छी बल्लेबाजी की थी जीतू माली ने।
नक्कीच, अ, पहिल्या मॅचमध्ये जी फलंदाजी केली ती कदाचित कुठेतरी मात्र आठवावी लागेल, कारण थोडासा संघ अडचणी सापडतोय. दुसरं षटक फक्त प्रगतीपथावर आहे आणि भावे सर दोन गड्यांचे इथे मात्र विकेट गेले, धावसंख्या ट्वेल्व बारा या अंकावर. धनराजनं जी सुरुवात केली आहे अतिशय पॉवरफुल सुरुवात, कारण असं म्हणतात की पहिल्या चेंडूवर जेव्हा विकेट जाते ना तेव्हा येणारा जेव्हा नवीन बॅटर असतो त्याच्यावर थोडंसं प्रेशर क्रिएट व्हायला सुरुवात होती आहे. पण मित्रांनो एकच पोचवीन की प्रेशर बाजूला ठेवा, माइंड सेट करा आणि आता मात्र क्रिकेट खेळायला सुरुवात करा. थोडंसं गेम स्पीडअप करा, आम्ही डेफिनेटली तुमच्यापर्यंत हे पोहोचवू. धनराजनं सुरुवात इथून मात्र केली आहे दमदार विकेटच्या स्वरूपात.
अजूनही त्याच्या भात्यामध्ये 5 चेंडू शिल्लक आहेत. या 5 चेंडूमध्ये धन कमवताना गोलंदाजीच्या मार्फत पाहायला मिळेल का इथून मात्र धनराज? समोर मात्र बॅटर आपल्याला पाहायला मिळतोय जितू माळी. अ, ज्या पद्धतीने भावे सरांनी उल्लेख केलाय की चांगला टचमध्ये खेळाडू आहे. गोलंदाज तयार धनराज. षटकातील पुढचा चेंडू, नेक्स्ट बॉल. फक्त हलक्या हाताने इथे मात्र सन्मान देतील आणि इथे मात्र बॅकअपला कोणी नव्हतं. मग आम्ही, अ, सातत्याने म्हणतो की लाईट गेल्यानंतर इन्व्हर्टरचं बॅकअप आणि चेंडू संप सुटल्यानंतर खेळाडू दिले बॅकअप का महत्त्वाचं असतं ना ते इथे मात्र पाहायला मिळतं, कारण सिंगल होती तिथे मात्र बॅकअप नसल्यामुळे डबल मिळाली आहे.
अच्छा आकलन किया आपने. 14 रन 2 विकेटों के नुकसान पे, एक अतिरिक्त रन दे डाला. एक एक रन कितना कीमती रहता है पिछले मैच में आप लोगों ने देखा था.
नक्कीच, अ, गरजेच्या आहेत त्या धावा रोखायच्या आहेत. आता मात्र क्षेत्ररक्षणामध्ये एक वेगळ्या चेंजेस घडवावा लागेल.
और पहले मैच में आपने देखा कि फ्रेंड सर्कल ने सर्कल में बहुत से रन दिए जो उनको भारी पड़ गए.
मॅच पराभूत व्हावं लागलं त्यांना, कदाचित ती चुकी त्यांना भोवली असावी असं म्हणायला हरकत नाहीये. इथून गोलंदाज धनराज तयार. षटकातील पुढचा चेंडू, नेक्स्ट बॉल. आपटून टाकण्याचा प्रयत्न, अक्रॉस द लाईन फटका कन्वर्ट होईल. स्क्वेअरच्या बाजूने चेंडू ट्रॅव्हल होईल डीप क्षेत्रामध्ये. आता मात्र मिळेल फक्त आणि फक्त इथून मात्र सिंगल एक.
देखिए तेजस, आप तेज गेंदबाज है तो आपके पास शॉर्ट पिच गेंदें भी चाहिए, आपके पास यॉर्कर भी चाहिए. देखिए किस तरह से तेज गेंद आई थी और टाइम नहीं कर पाए थे बैट्समैन.
अ, नक्कीच हे जर चेंडू असतील ना मग त्याची बांधणी ही योग्य वेळेला करणं गरजेचं आहे आणि कदाचित, अ, ती खरेल का धनराज? 3 चेंडू संपलेत आतापर्यंत. धावसंख्या 15, 15, 2 गड्यांच्या मोबदल्यात. एक चांगलं षटक हाताळतोय, डिलिव्हर करतोय असं म्हणायला हरकत नाही आहे. कमी धावा खर्च करून देतोय. ओ हो हो, पदतालित्य इथे मात्र कदाचित चुकलं गेलंय. आणि असं म्हणतात की जेव्हा पदतालित्य रनअप आपलं चुकेल ना, चेंडू थांबवा. जर ते चुकलं, गणित मॅच नाही झाले ना, तर मग, अ, पुढचा चेंडूही कदाचित चुकू शकतो. धनराजनी तेही मनामध्ये कदाचित, अ, बांधलं आणि म्हणून या चेंडूला थांबवले भावे सर. पुढचा चेंडू घेऊन डिलिव्हर करण्याकरिता इथे मात्र सज्ज होतोय धनराजला आपण पाहताय. भिनार गावाच्या एंडकडून गोलंदाजी ट्रॅकवर गोलंदाज तयार. नेक्स्ट बॉल इथे मात्र बल्लूस खूप खेळायचं होतं. या वेळेला, या वेळेला क्षेत्ररक्षक आहे, चेंडू खाली दानिश, विकेट होईल पतन, फलंदाजाला परतावा लागेल तंबूच्या.
सूरज केने भावाले जब से कैच लेने में जख्मी हो गए, थोड़ा उनकी BATTING पर जंग लग गया है। सुपला खेला था, सुपला नहीं बैट्समैन फसला, सुपला शॉट खेला था, स्कूप किया था, आउट हो गए बैट्समैन।
अ, निश्चित रूपाने सर, जर TENNIS CRICKET किंवा क्रिकेटच्या पास-, पाठ्यपुस्तकात दिलेले जे स्ट्रोक आहेत,
थैंक यू कमेंट्री बॉक्स। तो अभी अभी हमारे बीच में तशरीफ ला चुके डीडी स्पोर्ट्स ग्राउंड भिनार के, अ, रवीश, अ, दुरु साहब। वेलकम रवीश दुरु साहब, आपका स्वागत है।
क्रिकेट को मिलने वाला है सौगात, क्रिकेट को मिलने वाला है शाहकार, फने तामीर की आला निशानियों के खालिक व मालिक इंजीनियर रवीश धुरू साहब हमारे बीच जुड़ चुके हैं। अमी के दिल से आपका इस्तकबाल है भिवंडी प्रीमियर लीग सीजन 4 में।
निश्चित रूपानं TENNIS CRICKET किंवा क्रिकेटच्या विश्व जगतातील, अ, पुस-, पाठ्यपुस्तकातील शॉट जर का कन्वर्ट झाले असते तर कदाचित विकेट टिकून ठेवली असती, पण एक व्हेरिएशन दाखवायचं होता कदाचित या खेळाडूला आणि त्या अनुषंगाने धावा कन्वर्ट करायच्या होत्या, पण फटका फसला ज्या पद्धतीने सिद्दीक बाबे सर म्हटले, कारण सिद्दीक बाबे सर आणि त्यांचे डायलॉग्स हर टाईमला काहीतरी वेगळं दर्शवत असतात. नक्कीच नेक्स्ट बॉल घेऊन गोलंदाजी ट्रॅकवर गोलंदाज इथून मात्र धनराज सज्ज होतोय. न्यू बॅटर राजा गुळवी मैदानाच्या दिशेने. आय थिंक, अ, निंबोलीचा हा खेळाडू आपटून टाकण्याचा प्रयत्न होता आणि यावेळेला फारुख बर्डी सर आहेत, इशारा पोहोचलाय आणि वन बाउन्सचं कॉलिंग, एक मुभा असते सर बाउन्स करण्याची.
देखिए बैट्समैन के रीच के बाहर गेंद थी, वाइड भी घोषित किया और वो ये देखिए उछल कर गेंद को मारने की भी कोशिश की थी राजा गुलवी ने। बहुत अच्छे स्ट्राइकर है, लेकिन बड़ी बारी अब तक नहीं खेली है।
नक्कीच, अ, राजा गुळवी निंबोली गावातून, अ, प्रमोट होताना आपण त्याला पाहिलंय. व्हाईट बॉल इथे मात्र पाहायला मिळालाय आणि असं म्हणायला हरकत नाहीये की या इनिंगमधला पहिला व्हाईट बॉल इथे आलाय. धावसंख्या 16, गोलंदाज तयार धनराज, षटकातील पुढचा चेंडू. राजा गुळवी इथे मात्र, अ, सर बॅटनं फटका कन्वर्ट करतोय, अ, आणि नॉन स्ट्रायकर यांच्या स्ट-, यष्टांचा कदाचित वेध घेताना हा चेंडू, पण धाव घेणं गरजेचं आहे. सिंगल, धावसंख्या 17 17.
अगली दोनों टीमों को दयानंद चोरगे साहब टॉस बॉक्स में आके जुड़ जाना है। खेलने वाली टीमें Tariq Raees fam team, Raees builder and developer Taloli और उनके सामने मांगीलाल पालीवाल फैम टीम मैगी 11 भिवंडी।
बेल्सचा जर विचार केला सिद्दीक बाबे सर की चमकणाऱ्या किंवा लाईटिंगवाल्या बेल्स आहेत, म्हणजे पंचांचंही काम सोपं आणि कॉमेंटेटरचं कामही सोपं नाईट मॅचमध्ये. नक्कीच सिंगल मिळते, स्ट्राईक चेंज जितू माळी जो टचमध्ये खेळाडू पाहायला मिळतोय हा चेंडू घेऊन. हो हो हो, यावेळेस फक्त हलक्या हातानं ड्राईव्ह करतील या चेंडूला ऑन साईडला, इथे मात्र सिंगल मिळेल आणि दुसऱ्या धावेचाही प्रयत्न होता, दोन धावा यशस्वीरित्या इथे पूर्ण. षटक क्रमांक दोन संपलाय. धावसंख्या दोन षटकांच्या समाप्तीनंतर नाईन्टीन एकोणावीस या अंकावर. चांगली गोलंदाजी, दोन गडी तब्बल इथे मात्र बाद केले गेले या षटकामध्ये सर.
दो ओवर की समाप्ति, रन बने 19, विकेटें गिरी है 3। NK SPORTS KHANDWAL, आप सभी का स्वागत है। पहली मर्तबा चौथा जो सेशन है वो डे एंड नाइट में। ये वीआईपी डाइस का मंजर, इंजीनियर रवीश दुरू साहब, अल्ताफ बाली सर, फहद दलवी, सैफ अली, मशहूर विकेट कीपर अशफाक पनवेलकर को दिखाया जा रहा है। साथ ही साथ हमारे दीगर मेहमान हैं, सभी का हम तहे दिल से इस्तकबाल करते हैं। Welcome all of you. VIP dais भी बहुत खूबसूरत वीआईपी डाइस की तज़ीन कारी की गई है और जाजिबुल नज़र, नज़रों को फरेब देने वाला वीआईपी डाइस आप देख रहे हैं। स्वागत है। दो ओवर के लिए 15 मिनट का समय लिया गया है। ऑनफील्ड अंपायर इस बात को मेंशन करे और खासतौर से वैभव पाटिल हर ओवर में कॉर्नर मीटिंग ना करे प्लीज।
निश्चित रूपानं सर, टी टी ग्राउंडचे मालक इंजिनियर धुरू साहेब आहेत, एक चांगले क्रिकेटर आहेत. याआधीही एक, अ, या ग्राउंडवर मॅच पाहायला मिळाली आणि त्यामुळे BATTING करत असताना एक चांगली पारी त्यांच्याकडून पाहिली. म्हणजे क्रिकेटरच्या एक क्रिकेटर स्वतः असताना मैदान कसं बनू शकतं, पुरेपूर रचना इथून मात्र पाहायला मिळते.
देखिए, दुनिया में बहुत से ऐसे लोग हैं जिनकी सोच दूसरों से 10 साल आगे चलती है और यही सोच इंजीनियर रवीश दुरू साहब की थी। एक ऐसा शाहकार भिवंडी लेदर और TENNIS CRICKET को दिया है जहां पर मैचेस देखने का मज़ा तो कुछ और है, लेकिन खेलने का मज़ा उससे बढ़कर है। खेल की शुरुआत होती हुई गेंदबाजी के लिए मोर्चे पे लगाया गया है किरण मडवी को।
अच्छा,
किरण मडवी एकाएक पिक्चर में पिछले साल आए थे जब उन्होंने बीसी फोर फॉर्मेट में मेमन ट्रॉफी में हैट्रिक किया था।
येस, ज्या पद्धतीने खेळायला सर मजा येते, पाहायला मजा येते, त्याच पद्धतीने या मैदानावर कॉमेंट्री करायला, कारण कॉमेंट्री बॉक्सची लेवलही खूप उंच आहे. चलो.
देखिए, हर चीज़ का परफेक्शन वही दे सकता है जो आर्किटेक्ट और इंजीनियर हो। उनको पता है कहाँ से कौन सी चीज़ आई सेट पे फिट होती है। खेल की शुरुआत किरण मडवी, पहली गेंद उछाल दिया गेंद को, पीछे खिलाड़ी है, कमाल का कैच, एक और विकेट, विकेट नंबर।
ఊ అంట ఊ.
येस, किरणचा सर विचार केला तर, अ, खवाड गावातून आणि डेफिनेटली संतोषजी गुरव यांच्या तालमीमध्ये तयार झालेला हा खेळाडू आहे.
देखिए, हेलीकॉप्टर शॉट खेलने के लिए आपके कलाइयों में बहुत ताकत होना होती है। आपको गेंद के बिल्कुल पीछे आके इस शॉट को खेलना होता है। एम एस धोनी ने ये शॉट लाया था, लेकिन TENNIS CRICKET में कृष्णा सातपुते से बेहतर ये शॉट कोई नहीं खेलता है। हालांकि महेंद्र मागे इस शॉट को बहुत कमांड से खेलते हैं। पिछले मैच में उन्होंने आखिरी गेंद पर ये शॉट खेला था लॉन्ग ऑफ बाउंड्री पे, और बाली ट्रॉफी में क्या एक्साइटिंग शॉट रहा था उनका।
इस जेडी सर मैदानाच्या दिशेने येतोय. अ, सध्या तरी बघितलंय जयदीप बोंडिवले. या सिद्दीक भावे सर बघितलं तर, अ, जेडीला आपण इथे मात्र पाहिलंय. अ,
यस, ऑल इंडिया आइकॉन है जेडी। जेडी का भी एक अच्छा इतिहास है, लेकिन थोड़ा गर्म पानी में आए। 19 रन 4 विकेट।
सध्या तरी शापूरमधून बघितलं तर, अ, शापूर तालुकामधून बघितलं तर साई स्पोर्ट्समधून खेळतोय, ज्यामध्ये अनेक सारे खेळाडू आहेत आणि आता मात्र ऑल इंडिया आयकॉन म्हणून एन के खांडवा टीममधून खेळताना पाहायला मिळतोय.
किरण मडवी बहुत दूर गए, बहुत दूर गए। नो बॉल, फ्री हिट आता हुआ। आरके फ्री हिट के गेंदबाज ने सामने वालों को फ्री हिट दे दिया है।
मग, अ, मुभा दिली आहे इथे मात्र बॅटरला, कुठेही मैदानामध्ये फटका कन्वर्ट करू शकता, कारण फ्री हिटवर रनआउट फक्त आउट असतं आणि अर्थातच, अ, आता मात्र संधी आली आहे फॉर्ममध्ये येण्याकरिता सर एक संधी खूप महत्त्वाची आहे.
स्कोर है इस वक्त 20 रन 4 विकेट, फ्री हिट आता हुआ। अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में इसका चलन टी ट्वेंटी क्रिकेट 2007 से शुरू हुआ। ओ क्या गेंद थी, कट के अंदर की जानी भाई, बड़े अटपटे अंदाज से खेले थे वहां पर जेडी।
कदाचित, अ, त्याची शैली दर्शवत असताना, कारण वेगळं व्हेरिएशन सातत्याने पाहायला मिळतात क्रिकेटमध्ये, त्यांनी दर्शवलं, कदाचित कन्फ्यूजही असावा चेंडू खेळावा कसा.
किरण मडवी अच्छी गेंदबाजी कर रहे हैं। Short third man, backward point, short fine leg और कवर पॉइंट सर्कल के अंदर। किरण मडवी इस मर्तबा पुल कर दिया है, कोई मौका नहीं है। फ्लैट 6, 6 रन।
ਨੀਵੀਆਂ ਤੂੰ ਕੁਝ ਚਿਰ।
मुंडिया बच के नहीं रहे, लेकिन गेंदबाज को बचना होगा यहाँ पर बैट्समैन जीतू माली से। देखिए पिछला सीजन जो था बीसी फोर का, चौकों की पहली हैट्रिक जीतू माली ने लगाई थी अंपायर्स ट्रॉफी में। बहुत अच्छे स्ट्रोक प्लेयर है। बाली ट्रॉफी में ये खिलाड़ी हमेशा सुपर से ऊपर रहा है।
खूप सारं वेट करावा लागलं या षटकाराकरिता, कारण पहिल्या चेंडूवर, पहिल्या षटकाच्या पहिल्या चेंडूवर षटकार आल्यानंतर डायरेक्टली तिसऱ्या षटकाच्या या तिसऱ्या चेंडूवर षटकार येतोय. मग म्हणत असतील मनामध्ये, जिसका था मुझे इंतजार वो सिक्सर आ गया है.
27 रन 4 विकेट। किरण मडवी जीतू को स्वीप करने की कोशिश, सवाल पूछा वहां पे अंपायर सहमत नहीं। अच्छी वापसी की थी, आगे रखी हुई गेंद थी, घुटना आगे करके स्वीप करना चाहते थे Kiran Madvi. Short third man, short fine leg, backward point, cover घेरे में 5 खिलाड़ी बाउंड्री पर। किरण मडवी कड़क शॉट है और बेधड़क है, 6 रन। माली कहीं ना कहीं दबाव आ गया अब किरण मडवी पे। 2 सिक्सर आ चुके हैं, इनके खंडवाल का पलटवार, 33 रन 4 विकेट। इस मर्तबा कटर थी, कटर थी, फिर सवाल पूछा, हवा में बीट। क्या मैच हो रहा है, क्या ओवर हो रहा है, एक तुम्हारी तो एक हमारी।
निश्चित रूपानं सर, अ, ज्या पद्धतीने आपण उल्लेख केला की बॅटरी मागे हटायला तयार नाही आणि बॉलरी, अच्छा, कारण आपण ग्रामीण क्रिकेट खेळत असाल पण इथे मात्र तुम्हाला त्याच ग्रामीण भागातील अनेक स्टार एकाच ठिकाणी येत आहेत. ही खासियत आहे भिवंडी प्रीमियर लीगची. आणि मात्र बेस्ट वर्सेस बेस्ट मॅचेस इथे मात्र येताना आपल्याला पाहायला मिळतात. निश्चित रूपाने आपण पाहूयात. किरण आता मात्र कदाचित ब्रह्मास्त्र हाताळलंय की काय असं म्हणायला हरकत नाहीये इथून.
3 ओवर की समाप्ति, रन बने 33, विकेटें गिरी है 4। आप देख रहे हैं महाराष्ट्र की सुपर से ऊपर लीग भिवंडी प्रीमियर लीग में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। Altaf Bali sir, BC four pioneer sports club और बीपीएल के चेयरपर्सन भिवंडी के धनवान मांगीलाल पालीवाल साहब की तरफ से मुकाबला चल रहा है इस वक्त। एनके खांडवाल जो कि सुजीत पाटिल, विवेक पाटिल फैम टीम है और उनके सामने जो टीम है RK free hit and MJ sport Furqan Bubere fam team के बीच मुकाबला है। अगला मैच दोनों टीमों को टॉस बॉक्स दयानंद चोरगे साहब से जुड़ जाना है। Tariq Raees fam team, Raees builder and developer और Mangilal Paliwal fam team Maggi 11।
नक्कीच नेक्स्ट मॅच आपल्या भेटीला येईल. चांगलं षटक, अ, म्हणायला हरकत नाही. या चौदा धावा एक गड्या एक गडी बाद होऊन चौदा धावा खर्च केल्या गेल्यात या षटकामध्ये. हिमांशू पाटील, यस, अलीमगर एक्सप्रेस ज्या पद्धतीने नाव दिलं गेलंय या खेळाडूला हिमांशू पाटील, आधीच्याही सीझनमध्ये खूप सारं नावलौकिक कमवलं या खेळाडू. हो हो हो, काय बॉल आहे, फलंदाजाला गुंगारा दिलाय, जेडीला गुंगारा देऊन यष्टी रक्षकाच्या हातामध्ये चेंडू.
स्टॉक गेंद थी, ये गेंद बाएं हाथ के तेज गेंदबाज की स्टॉक गेंद रहती है जो बाहर की जानिब कटती है बाएं हाथ के बैट्समैन के लिए।
निश्चित रूपानं हिमांशू पाटीलनं कदाचित ओळखलाय, या पद्धतीचा चेंडू डिलिव्हर केला तर कदाचित थांबू शकतोय जेडी ऑल इंडिया आयकॉन समोर आणि या- त्याच्यासमोर भिवंडीमधील एक अ, नामांकित गोलंदाज हिमांशूला आपण पाहताय. नेक्स्ट बॉल इथे मात्र खिचून मारतायत या चेंडूला, सिंगल इथून मात्र मिळते. सिंगल शिवाय काय मिळणार नाहीये. सिंगलना धावसंख्या वधारेल, जाऊन पोहोचेल अर्थातच थर्टी फोर, चौतीस या अंकावर.
ये बैटल अच्छा है, जीतू माली बहुत अच्छे टच में है और Himanshu Patil one of the great fast bowler in Bhiwandi taluka cricket. Alimgarh express
हे नाव त्याला दिलं गेलंय आणि निश्चित रूपानं हिमांशू पाटील थोडंसं क्षेत्ररक्षणामध्ये कदाचित चेंजेस घडवत आहेत, कारण समोर जितू माळी आहे. सातत्याने उल्लेख सिद्दीक बाबे सर ज्याचा करतायत की टचमध्ये आहे, टचमध्ये आणि त्या पद्धतीची फलंदाजी होती आहे. चेंडूला आपल्या बॅटच्या टचमध्ये घेऊन बाउंड्री लाईनच्या बाहेर फेकताना इथून मात्र पाहायला मिळतोय. चेंडू संपतायत दोन, चार चेंडूचा खेळ शेष राहताना अजूनही पाहायला मिळतोय. धावसंख्या चौतीस. हिमांशू तयार. नेक्स्ट बॉल स्विच हिट केला गेलाय. इथे मात्र फटका जरूर चांगला आहे, क्षेत्ररक्षकाला दिला गेलाय चकवा, चेंडू बाउंड्री लाईनच्या बाहेर आलाय चौकार, चार धावा.
कमाल का शॉट, घी जब सीधी उंगली से नहीं निकल रहा हो ना तो टेढ़ा करना चाहिए, बता दिया वहां पर जीतू माली ने।
गरज होती या फटक्याची. नेक्स्ट बॉल आता मात्र सन्मान देतील अलंगदी कार्पेटमध्ये गॅप येतील, गॅपमधून ऑन साईडला डीप क्षेत्रामध्ये चेंडू ट्रॅव्हल होईल, तिथे मात्र क्षेत्ररक्षकाकडून घडतीय चूक. धावा मिळतील तरी किती या चेंडूवर, धावा मिळतायत सर दोन आणि धावसंख्या दुहेरी धावेने जाऊन पोहोचतीय चाळीस चार गड्यांच्या मोबदल्यात.
This is the clever batting, uh, from Jeetu Mali. He tucking on the onside and taken first run very fast, build up the pressure on fielder, then taken an easy couple.
Yes sir, जर दोन धावा घ्यायच्या असतील ना तर पहिली धावी अति वेगानेच घेतली पाहिजे आणि जितू माळी करत असताना गोलंदाज तयार.
पुन्हा एकदा स्विच हिट करायचं होतं. यावेळेला फारुख बर्डी सर आहेत, इशारा काहीतरी वेगळा येतोय, मग डेफिनेटली व्हाईट बॉल. सिंगल मिळाल. धावसंख्या फोर्टी वन, एक्केचाळीस. फायदा मिळालाय कुठेतरी मात्र. जर का नसताना ईशानच्या वरून जर का चेंडू डिलिव्हर झाला असता तर कदाचित कदाचित निराशा थोडीशी जितुमाईची पाहायला मिळाली असती, कारण एक चेंडू फुकट जाईल असं म्हणायला हरकत नाही आहे. पण आता मात्र व्हाईट बॉल. गोलंदाजी ट्रॅकवर गोलंदाज हिमांशू पाटील. पुन्हा एकदा आपण पाहू शकता या हलक्या हातानं फक्त दिशा देताना या चेंडूला सिंगल. क्लेवर BATTING ज्या पद्धतीने सर उल्लेख करताय सर, चाणक्य नीतीने इथे मात्र फलंदाजी करतोय. प्रत्येक चेंडूला षटकार चौकार जाईल असं नसतं किंवा त्यालाच महत्त्व देईल असं नसतं, सिंगल डबललाही महत्त्व देताना. धावसंख्या बेचाळीस.
देखिए दिन में जो मैचेस थे उसमें 80 का लक्ष्य था, पिछला 55 का था, लेकिन वो लक्ष्य छू नहीं पाई मैगी इलेवन।
गोलंदाज तयार हिमांशू पाटील. षटकातील पुढचा चेंडू छडी करिता छडीच्या बॅटमधून चेंडू खूप वेळ हवेमध्ये, झेलला आहे संधी, चेंडू खाली होता क्षेत्ररक्षक, झेल होतोय ड्रॉप, झेल होतोय ड्रॉप. आणि क्रिकेटमध्ये झेल ड्रॉप होणं किती महागाचं ठरतं अनेकांनी पाहिलंय.
बहुत आसान सा कैच गिरा दिया वहां पर अकबर शेख ने। 4 ओवर की समाप्ति एनके खांडवाल ने बनाए हैं कुल मिलाकर 43 रन। ये देखिए इतना आसान कैच था जिसको लपक नहीं पाए अकबर शेख। जेडी को मिलता हुआ जीवनदान। अगला match Raees builder and developer versus Maggi 11।
All India icon, अ, खेळाडूला सर इथे मात्र जीवनदान दिलं जातं. फटका कुठेतरी फसलाच होता, सोप्पा झेल होता. आमचा प्रेक्षक राजा उपस्थित झाला इथे मात्र, त्यांनाही लाईव्ह टेली टेलिकास्टिंगला आपण पाहत आहे. यस प्रेक्षक राजा, तुमचंही बी सी फोर आणि अल्ताफ बाली सरांच्या वतीनं अर्थातच, अ, सहर्ष स्वागत, हार्दिक हार्दिक स्वागत. आपण उपस्थित होत आहे इथे मात्र सर्व आमचा प्रेक्षक राजा वेलकम, सुस्वागतम. आणि प्रेक्षक राजा इथे आलाय ना तो नाराज होणार नाहीये. इतकी सुंदर अशी व्यवस्था, सिटिंग अरेंजमेंट प्रेक्षक राजाची इथून मात्र पाहायला मिळते. स्टँड पाहायला मिळत आहेत.
वैभव पाटिल आपको अब वार्न किया जा रहा है, 4 ओवर के लिए आपने 29 मिनट का समय लिया है। ये आप देख सकते हैं हमारे दर्शकों को सभी का हार्दिक स्वागत है भिवंडी प्रीमियर लीग सीजन 4 में। बाएं हाथ के बैट्समैन जयदीप सामना करने जा रहे हैं गेंदबाज धनराज का। फास्ट और फ्यूरियस गेंदबाज है धनराज। इस सीजन में यॉर्कर किंग बने हुए हैं, लेकिन इस मैच में कम यॉर्कर्स उनके देखे गए। फिर अपने स्टेप में चूके। देखिए विनीत माली, धनराज ये ऐसे तेज गेंदबाज है, इनके साथ थोड़ा क्रैम्प्स की समस्या लगी हुई है।
चांगल्या पद्धतीने ओळख पटली आहे या गोलंदाजांची.
फिटनेस फिटनेस हो तो विराट कोहली जैसी, फिटनेस हो तो JAYESH PATIL और फरदीन काजी जैसी। धनराज की गेंद रिवर्स शॉट खेलने की कोशिश, तेज तर्रार निकल गई विकेट कीपर के पास, डॉट गेंद।
ज्या पद्धतीने खेळ आवश्यकता आहे जेडीचा त्या पद्धतीने
रन का पेनल्टी नहीं, फील्डर अंदर है।
अर्थातच, अ, पाहायला मिळत नाहीये.
लास्ट ओवर में कल
थोडाशी कदाचित नाराजी पाहायला मिळत असेल जेडीच्या फॅन्सकडून.
आखिरी ओवर में ये खिलाड़ी सर्कल में आएगा। धनराज जेडी को ढूंढते रह जाओगे, क्या रफ्तार में गिरफ्तार कर रहे हैं जेडी को धनराज।
येस, तसं बघायला गेलं तर जेडी एक चांगला गोलंदाज म्हणून आपल्याला पाहायला मिळतोय, पण सध्या तरी क्रिकेटमध्ये असं नसतं, स्वतःला सिद्ध करणं गरजेचं असतं आणि ते सिद्ध केलंय कदाचित जेडीनं. आता मात्र फलंदाजाची भूमिका तो निभावताना फलंदाजीमध्ये सिद्ध करावा लागेल. संधी आली आहे त्याला,
धनराज जेडी के लिए इस मरतबा पैरों पे निशाना था और आखिरकार जेडी ने अपना विकेट फेंक दिया, आउट हो गए।
एंट्री मारली आहे कुठेतरी गोलंदाज धनराजनं. आत्तापर्यंत 3 बॉल फेकलेत आणि काही गोलंदाजी होती धनराजची.
देखिए धनराज ने अब तक 1.3 ओवर्स किए हैं, 7 रन दिए, 2 विकेट लिए। रेस का घोड़ा अगर रेस के दिन दौड़े तो फिर जीतना लाजिम है।
कदाचित धनराज त्याच पद्धतीनं खेळ दर्शवत असताना न्यू बॅटर राहुल केणे मैदानाच्या दिशेनं.
राहुल केने आए हैं बल्लेबाजी के लिए। ओवर नंबर 5 चल रहा है, 43 रन 5 विकेट।
सर, थोडंसं लो स्कोरिंगच्या दिशेने मॅच जातीये की काय असं म्हणायला हरकत नाही आहे, पण अजूनही काही चेंडू शेष आहेत, त्यामध्ये फलंदाज इथं मात्र अटॅक करताना दिसतील का, हा क्वेश्चन मार्क मनामध्ये.
धनराज राहुल केने के लिए बहुत अच्छे स्ट्राइकर हैं, अपने फिर स्टेप में चूके, डेड बॉल का इशारा अंपायर का। 43 रन 5 विकेट।
धनराज लंबे रनअप से मुड़ते हुए थोड़ा धीमा जाते हैं, फिर तेज होते हैं, फिर तेज गेंद। ये तो बॉडी लाइन बॉलिंग हो रही है, लगातार शरीर का निशाना लिया जा रहा है। कमाल की तेज रफ्तार बॉलिंग आप देख रहे हैं। लेग बाय एक रन आता हुआ डूबते को तिनके का सहारा, बुड़ते आला कारी सा आधार। एक रन से स्कोर आगे बढ़ता हुआ चौवालीस रन पांच विकेट।
मी या तेच म्हणतो सर की कुठेतरी लो स्कोरिंगच्या दिशेने या आगेकूच करताना दिसतोय की काय हा सामना.
लास्ट ऑफिशियल कॉल है रईस बिल्डर एंड डेवलपर के कैप्टन और मैगी इलेवन के कैप्टन धनराज मुड़ते हुए। जीतू को नो बॉल है और शॉट भी जबरदस्त है। चार रन, बॉटम एंड का गजब का इस्तेमाल। नाम है आर के फ्रीट एमजे स्पोर्ट जो इस वक्त फील्डिंग कर रही है।
Thank you commentary box. देखिए गेट के पास एक गाड़ी खड़ी हुई है, फोर व्हीलर गाड़ी है, अ, फोर टू फाइव टू, जिस किसी की भी है वो गाड़ी हटा लेनी है प्लीज़।
नाम आर के फ्रीट और एमजे स्पोर्ट है, लेकिन दो फ्री हिट अब तक दे चुके हैं सामने वाले को। कमाल का शॉट। ऐसा लगता है कि जीतू माली अलग विकेट पे बल्लेबाजी कर रहे हैं और बाकी बल्लेबाज अलग विकेट पे खेल रहे हैं।
संधी खूप महत्त्व दिले गेले या क्रिकेटमध्ये आणि फ्री हिटनी एक संधी दिली आहे फलंदाजाला.
स्विंग एंड मिस, गेंद बैठ गई थी, सबमरीन गेंद थी, डॉट गेंद।
गरजेचं होतं डॉट बॉल येणं सर, आणि कारण फ्री हिटचा चेंडू होता. मी म्हटलं ना की एक संधी खूप महत्त्वाची असते क्रिकेटमध्ये, खूप सारं महत्त्व या शब्दाला दिलं गेलंय आणि कुठेतरी मात्र आपण जर का बघितलं तर ती संधी हुकली गेली आहे बॅटरकडून. डॉट बॉल.
पांचवें ओवर की एक गेंद बाकी है। धनराज जीतू माली के लिए खींच के मारने की कोशिश, ऊपर लगी है, विकेट कीपर नीचे, बढ़िया रनिंग कैच, आउट हो गए जीतू माली।
Yes, thank you, thank you DJ. नक्कीच षटक क्रमांक पाच संपलंय आणि पाच षटकांच्या समाप्तीनंतर धावसंख्या एकोणपन्नास. अंतिम चेंडूवर विकेटचं पतन आणि कॅमेरा वर्क प्रिन्स.
यस, दस मिनट के ऊपर का टाइम ज़्यादा लिया गया है, एक खिलाड़ी सर्कल में और आएगा।
एका खेळाडूला बाउंड्री लाईनवरून तैनात केलं जाईल. थर्टी आठ सर्कलच्या आतमध्ये नियमाचं पालन काटेकोरपणे इथून मात्र केलं जाईल. पाच चेंडूचा खेळ संपला, अ, पाच षटकांचा खेळ संपलाय. धावसंख्या सहा गड्यांच्या मोबदल्यात एकोणपन्नास. न्यू बॅटर मैदानाच्या दिशेनं सूरज केणे मैदानाच्या दिशेने येताना आपल्याला पाहायला मिळतोय. सिनियर सूरज केणे मैदानाच्या दिशेने येताना आपल्याला हेच पाहायला मिळतोय. त्याच्यावर जिम्मेदारी सोपवती आहे, सोपवली जाते. आपण पाहू शकता कारण अंतिम षटक, अंतिम षटकामध्ये मनसुबा जास्तीत जास्त धावा कन्वर्ट व्हाव्या या अनुषंगानं कदाचित इथे मात्र आणलं गेलंय. पण तो मनसुबा तोडून मोडून काढण्यासाठी गोलंदाजाला कोणाला आणलं जाईल, तर अर्थातच गोलंदाजी ट्रॅकवर षटक क्रमांक अंतिम हाताळण्याकरिता हिमांशू पाटील अलिमगर एक्सप्रेस इथे मात्र आणले गेले. अ, चांगला खेळ याच्याही पो-, आम्ही पाहिलंय, कारण डेफिनेटली आम्ही पोचवू. हिमांशूच्या पहिल्याच बॉलवर सरळ बॅटने अटॅक केला गेलाय. फटका फसलाय की काय? यस, इथे मात्र फटका फसलाय. चेंडू खाली क्षेत्ररक्षक, विकेट होईल बदल. राहुल केणेला परतावा लागेल. इथून मात्र तंबूच्या असायला back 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 to the pavilion. विकेटचं पतन, थोडंसं मिस्टेमिंग शॉट असं म्हणायला इथून मात्र हरकत नाही. ॲक्शन रिप्लेमध्ये आपण पाहताय चेंडू खाली क्षेत्ररक्षक हिमांशूनं पहिल्याच बॉलवर सफलता मिळवून दिली आपल्या टीमला. कॅमेरा वर्क आपण इथून मात्र पाहताय. जसा चेंडू निघतोय स्टार्ट टू एंड प्रत्येक गोष्ट कॅप्चर केली जाते. PRINCE MOVIES, रवी दादा गुळवी असतील, संपूर्ण टीम त्यांची आणि चांगलं इथे मात्र न्यू बॅटर मैदानाच्या दिशेनं किशोर, किशोर मुकादम मैदानाच्या दिशे, किशोर मुकादम मैदानाच्या दिशेने येताना आपल्याला पाहायला मिळतोय. किशोर मुकादमवर आता इथं जिम्मेदारी असेल, कारण सात गड्यांच्या मोबदल्यात धावसंख्या एकोणपन्नास. मी आधी म्हटलं की कुठेतरी लो स्कोरच्या दिशेने आगेकूच करताना दिसतोय की काय. इथून मात्र हा सामना आणि TENNIS CRICKET जगत लो स्कोरिंग मॅच सर्वाधिक टफ. प्रेक्षक राजालाही त्या मॅचेस बघायला खूप सारे आवडतात. आता मात्र क्षेत्ररक्षणामध्ये थोडंसं चेंजेस, आधीच खूप सारा वेळ घेत आहे मित्रांनो. विनंती करतोय की वेळ थोडंसं कमी घ्या, मॅचला सुरुवात करा. गोलंदाज हिमांशू तयार. अक्रॉस द लाईन फटका कन्वर्ट केलाय. क्षेत्ररक्षक आहे, दोन क्षेत्ररक्षकांना चकवा देऊन चेंडू बाउंड्री लाईनच्या बाहेर. अर्थातच चौकार चार.
की चौकार कन्वर्ट होताना पाहायला मिळालाय. धावसंख्या वधारती जाऊन पोहोचते फिफ्टी थ्री त्रेपन्न या अंकावर. या फटक्याची आवश्यकता होती. हिमांशूवर अटॅक करायला सुरुवात केली आहे. अ, कदाचित पाहणी केली जाते मित्रांनो आता मात्र हात जोडून विनंती असेल तुम्हाला की थोडंसं वेळेच्या बाबतीत सहकार्य करा. अगदी सप्लाय खेळाडू आतमध्ये घेतला गेलाय. या गोष्टीचं आपण ध्यान असू द्या. गोलंदाज यार स्विच हिट करायचं होतं. या वेळेला फटका या वेळेला फसलाय. चेंडू खाली स्वतः गोलंदाज हिमांशू पाटील. हिमांशू पाटीलच्या हातामध्ये चेंडू विकेटचं पतन. फलंदाज बाद back to the pavilion. Wicket क्रमांक आठ तंबूच्या आसऱ्याला. दोघंही एकमेकांवर भारी पडताना आपल्याला इथून मात्र पाहायला मिळतात. फलंदाज जर मग चौकार टोकतोय ना तर नेक्स्ट बॉलवर इथे मात्र विकेटचं पतनही होताना आपल्याला पाहायला मिळतं. भिवंडी प्रीमियर लीग या एक, अ, प्रत्येक गोष्टीला तुम्हाला इथे मात्र आव्हान असणार आहे, प्रत्येक गोष्टीला परीक्षा असणार आहे, कारण BHIWANDI CRICKET आहे आणि संपूर्ण तालुक्यातील असतील खेळाडू, मग एका संघामध्ये खेळणारे खेळाडू आता मात्र दोन वेगवेगळ्या संघामध्ये खेळताना दिसत आहेत. तारीस
Check. Raees builders and developers team के कैप्टन और मैगी इलेवन के कैप्टन, आप दोनों से रिक्वेस्ट है, आपको टॉस बॉक्स में आना है.
चलो नेक्स्ट मॅचचे जे बोथ टीम कॅप्टन्स आहेत नाणेफेक कक्षामध्ये आपण त्वरित पोहोचायचं आहे, जिथे सज्ज असतील तुमच्या समवेत सिद्दीक बाबे सर आणि अजय गरज सर. आठ गड्यांच्या मोबदल्यात धावसंख्या फिफ्टी थ्री त्रेपन्न या अंकावर धावफलक जाऊन पोहोचताना पाहायला मिळतं. तीन चेंडू अजूनही शेष आहेत. तीन चेंडूंवर या मॅच मॅचचं नक्कीच, अ, तीन चेंडूवर या मॅचचं भवितव्य आपल्याला पाहायला मिळेल. दैवत ओहो, यष्टीरक्षकाकडून, अ, थोडंसं चुक चूक होताना, कारण यष्टीरक्षकाच्या हाईटच्या वरून चेंडू डिलिव्हर झालाय. झंपी घेतली गेली पण कदाचित त्याच्या हाताला स्पर्श करून चेंडू मात्र निघून जातोय. त्यानंतर दिले गेलेलं बॅकअप पॉवरफुली पाहायला मिळतं. सिंगल सिंगल धावसंख्या सिंगलला फिफ्टी फोर चोपन्न या अंकावर धावफलक. दोन चेंडू मॅचचं भवितव्य, कारण येणाऱ्या या चेंडूवर मॅचचं आव्हान समजणार आहे. किती धावांपर्यंत आव्हान मात्र दिलं जाईल आणि त्यानुसार सेकंड इनिंगला सुरुवात होताना आपल्याला पाहायला मिळेल. गोलंदाज इथून मात्र सज्ज होतो. नेक्स्ट बॉल, हो हो स्ट्रोक चांगला, एक्स्ट्रा कव्हरच्या दिशेने चेंडू एक्स्ट्रा कव्हरच्या डोक्यावरून. TENNIS CRICKETचं क्रिकेटचं मादक सौंदर्य वाढवणारा हा स्ट्रोक. चेंडू बाउंड्रीच्या बाहेर, षटकार सहा.
जबरदस्त स्ट्रोक, खूप सारी कमी प्रमाणात हे स्ट्रोक आपल्याला पाहायला मिळतात. एक्स्ट्रा कव्हरच्या डोक्यावरून हा चेंडू ट्रॅव्हल होतोय. म्हणूनच तर मी उद्गारलं ना की TENNIS CRICKET क्रिकेटचं मादक सौंदर्य वाढवणारा हा फटका काय स्ट्रोक आहे. खूप साऱ्या वेळाने पाहायला मिळाला षटकार. गोलंदाज तयार. नेक्स्ट बॉल पुन्हा एकदा आता मात्र शॉर्ट टर्मॅनच्या दिशेने चेंडू ट्रॅव्हल होईल. तिथे मात्र क्षेत्ररक्षक चुकळे सिंगल मिळा डबलच्या प्रयत्नामध्ये. तिसऱ्या धावेचाही प्रयत्न इथून मात्र जारी केलाय आणि धावा मिळतील तरी किती? यस, डेफिनेटली धावा मिळतील या चेंडूवर. तीन आणि तीन धावांना धावासंख्या सहा षटकांच्या समाप्तीनंतर जाऊन पोहोचली आहे सिक्स्टी थ्री, त्रेसष्ट, विजयाकरिता सिक्स्टी फोर, चौसष्ट धावांचं आव्हान समोर ठेवलंय. पाहूयात चौसष्ट धावांचं आव्हान पार होईल का. त्याआधी आपण जाऊयात टॉस बॉक्सच्या दिशेनं. Over to toss box.
धन्यवाद तेजस धोबी। इस वक्त हम खड़े हैं दयानंद चोरगे साहब टॉस बॉक्स में, साहिबान फक्की रईस बिल्डर एंड डेवलपर के captain, all the best Vineet Maggi eleven के। इस टॉस के लिए मैं आवाज़ देना चाहूँगा जेडपी मेंबर और हमारे छोटे भाई और जिन्हें सत्कार सम्राट भी कहा जाता है, डैशिंग हैंडसम नईम शेख को वेलकम।
आइए सर, आपका हार्दिक स्वागत है मिस्टर दयानंद चोरगे साहब टॉस बॉक्स में।
आइए मैं सिक्का आपको बताता हूँ। एक तरफ गोल्डन में बीपीएल सीजन 4 सुपर से ऊपर लीग चलता हुआ और एक तरफ बीसी 4 जो ऑर्गेनाइज कर रही।
साइबान फकी कॉल देने वाले हैं
बीपीएल
और बीपीएल ही आता हुआ तो टॉस को जीत लिया है यहाँ पर Raees builders and developers team के कैप्टन ने। Thank you so much, uh, Naeem Sheikh साहब, आपसे रिक्वेस्ट है एक बार फिर से मंच की शोभा को बढ़ाए।
साहिबान फक्की भिवंडी प्रीमियर लीग का चाम बढ़ गया है, क्लेमर बढ़ गया है, एटमॉस्फेयर चेंज हो चुका है, गियर भी बदल लिया है। कैसा लग रहा है अब इस एटमॉस्फेयर में खेलना?
काफ़ी अच्छा लग रहा है और अभी क्लाइमेट काफ़ी अच्छा है, वो हिसाब से बहुत ही अच्छा मैच होगा।
टॉस जीता क्या करेंगे?
फील्डिंग करेंगे।
रीज़न?
हाँ, हमारे सब लोग प्लेयर्स का अंदाज़ है कि हम चेस करेंगे।
हालांकि अक्सर देखा गया है, ऐसा नहीं है कि चेसिंग नहीं होता है, लेकिन सामने की टीम मैगी 11 है। आ, आपने 2 मैचेस जीते हैं, टीम अच्छे हौसले के साथ आगे बढ़ रही है। एक माइंड सेट करके आए होंगे कि 6 ओवर में कहाँ तक रोकेंगे?
50 अंडर 50 रोकने की कोशिश करेंगे हम लोग।
बहुत ज़्यादा डिपेंड किन 2 गेंदबाजों पे आप कर रहे हैं,
यहाँ पे हमारे इसमें काफ़ी अच्छे बॉलर है, एक नाम भी भूला।
तो उम्मीद करें कि तीसरे जीत की तरफ आप जा रहे हैं।
हाँ, इंशाल्लाह।
मॅगी इलेव्हन संघाचे कर्णधार माझ्या समवेत जोडले गेलेले आहेत टॉस बॉक्समध्ये विनीत माळी. विनीत, पहिल्या मॅचमध्ये सामना जिंकला तुम्ही, दुसऱ्या मॅचमध्ये देखील सामना तुमच्या हातात होता असं वाटत होतं एक वेळ, मात्र शेवटच्या क्षणाला चुका झाल्या, तर त्या चुकांतून काय बोध घेतलेला आहे?
काय नाही, मला फिनिश करायची होती. अजून काय बोलणार.
या मॅचमध्ये तुम्हाला प्रथम फलंदाजी करायची आहे, तर साधारणतः एखादा पर्टिक्युलर टार्गेट तुमच्या डोक्यामध्ये सहा ओव्हर्समध्ये
साठ पासष्ट तर
आणि संघामध्ये काही चेंजेस वगैरे करण्याचा प्रयत्न असेल का?
नाही, सेम टीम आहे.
सेम टीम असणार आहे. थँक्यू सो मच. आपल्याला देखील हार्दिक हार्दिक शुभेच्छा या महत्त्वाच्या मॅचसाठी.
Yes, uh, the news uh, from the Dayanand Chorge Saab toss box, uh, Raees Builders captain Saiban Fakki won the toss, elected bowl first. Back to the commentary box, Shubha Dhumal is there.
अ, खूप खूप धन्यवाद अ, सिद्दीक बाबे सर आणि धन्यवाद अ, अजय घरत. भिवंडी प्रीमियर लीग अ, देसी बोर अल्ताफ शेख अ, बाले प्रेझेंट पर्व चौथा आपण पाहतोय आणि चौथ्या पर्वावर अ, सर्व भिवंडी वासियांना हा एक गर्व. आजच्या रजनीमधील ही चौथी लढत आपण पाहतोय, चौथी रजनी आणि चौथी लढत. BC four and Altaf Bali Shaikh present BHIWANDI PREMIER LEAGUE manage by BC four and Pioneer Sports Club. Chairman BPL season four Mangilal Palewal, Altaf Shaikh sarpanch Khoni ग्रामपंचायत. तर ग्रँड एंट्री नक्कीच अ, संघाची आपल्याला पाहायला मिळेल. नेहमीच काहीतरी नवीन अ, नक्कीच अ, आपल्याला पाहायला मिळतंय आणि भिवंडी प्रीमियर लीग स्पर्धेमध्ये हे नवीन अ, आपण पाहतोय.
इसका इंतज़ार तो खिलाड़ी भी करते हैं. गजब की ये ग्रैंड एंट्री, रॉयल एंट्री है. NK SPORTS KHANDWAL टीम बीच मैदान में पहुंचती हुई खूबसूरत सा ये मंजर. स्वागत है आप सभी का भिवंडी प्रीमियर लीग सीजन चार में. चौथी रात है टूर्नामेंट की और चौथा मैच इस समय आपके समक्ष. RK FREE HIT and MJ SPORTS बनाम NK SPORTS KHANDWAL. NK SPORTS KHANDWAL team ने तिरसठ रन बनाए हैं अपने निर्धारित छह ओवर्स में और चौसठ रनों की चुनौती है मैच को जीतने के लिए RK FREE HIT and MJ SPORTS के सामने.
निर्धारित सहा षटकामध्ये आपण जर अ, बघितलं तर NK SPORTS KHANDWAL संघाने आपल्या धावफलकावर पहिल्या ए- धावामध्ये धाव झाल्या त्या त्रेसष्ट आणि चौसष्ट धावांचं आव्हान अ, इथे उभं केलं आहे. त्यामध्ये आपण जर बघितलं तर अ, जितू माली मॅन फ्रॉम भाटाले याची अठ्ठावीस धावांची एक बहुमूल्य खेळी पाहायला मिळाली होती. इतर फलंदाज मात्र डबल डिजिटमध्ये पाहायला मिळाले नव्हते.
और बल्लेबाजी में काफ़ी बदलाव भी देखने को मिले। ओपनिंग जोड़ी में भी बदलाव देखने को मिला। पराग ज़्यादा ओपन करने आए थे कुमार गुंड के साथ। इससे पहले दोनों भी सूरज केने ओपन करने आ रहे थे। सूरज केने जूनियर वन डाउन आए और सूरज केने सीनियर आठवें नंबर पर आए। एक छक्का भी जड़ा उन्होंने, बहुत ही क्लासिक शॉट था वो on the rise deep extra cover के ऊपर से। हालांकि उस तरह के स्ट्रोक्स के लिए वो जाने भी जाते हैं और बहुत कम बल्लेबाज है हालांकि उस तरीके से शॉट्स खेलने वाले TENNIS CRICKET के खेल में खास तौर पर। अपना क्लास ज़रूर दिखाया वहाँ पर बल्ले से सूरज केने जूनियर सीनियर ने, लेकिन जीतू माली ने कमाल की बल्लेबाजी की, 28 रनों का शानदार योगदान दिया और उन्हीं की बल्लेबाजी के चलते अच्छा टोटल बनाया है। 60 प्लस टोटल अंडर फ्लड लाइट्स, इतना आसान नहीं होता है चेज करना। पिछले मैच में हमने देखा 54 रन बनाने के बावजूद भी मैच जीता था साई विवान ने, मैगी 11 को मात दी थी।
अगदी बरोबर आहे, पूर्णपणे सहमत आहे आपल्या मताशी. फ्लाईट लाईन्समध्ये हाही टोटल नक्कीच चांगला टोटल आपल्याला पाहायला मिळतोय.
सलामी बल्लेबाज all India icon player Shahid Shaikh और उनके साथ करिश मात्रे। देखिए शाहिद शेख का बल्ला बोलना बहुत ही ज़रूरी है RK free hit and MJ sports को यदि इस टूर्नामेंट में आगे बढ़ना है तो। पहले मैच में शिकस्त मिली थी कल रात RK free hit and MJ sports को, मैगी 11 के विरुद्ध अपना मैच उन्होंने हारा था और बल्लेबाजी पूरी तरह से फ्लॉप रही थी। उस मैच में पहले बल्लेबाजी उनको मिली थी, इस मैच में रन चेस करने हैं उनको। और शाहिद एक ऐसे बल्लेबाज है, यदि अच्छे फॉर्म में रहे तो फिर ये टारगेट बहुत छोटा लगने लगेगा। पहली गेंद ओवर पिच ड्राइव कर दिया है ऑन साइड में, फील्डर से दूर खेलने में कामयाब काउस कॉर्नर की दिशा में। राजा गुलवी इससे पहले की गेंद पर आते 2 रन लेने का मौका वहां पर शाहिद के पास। खाता खुलता हुआ इन 2 रनों से शाहिद शेख का और टीम RK free hit and MJ sports का। गेंदबाजी का सिलसिला शुरू किया है सूरज केने सीनियर ने।
हा फ्रंटलाईन गोलंदाज आपण पाहतोय सूरज केने, ज्याच्या पहिल्या चेंडूवर दोन धावेने आपला अकाउंट ओपन केलेलं आहे फलंदाज शाहिद शेख याने.
इस बार ऑन द राइज ड्राइव किया गेंद हवा में, फील्डर के पास मौका बन सकता है। जी हाँ, बेहतरीन कैच मिड ऑफ की दिशा से पीछे पीछे जाते हुए वहां पर किशोर मुकादम ने कैच लपका है और एक बार फिर से काफी जल्दी आउट होते हुए शाहिद शेख।
मोठा फटका खेळण्याचा प्रयत्न इथे मात्र गब्बरने केला होता, मात्र आतापर्यंत BPL स्पर्धेमध्ये आपण पाहतोय फ्लॉप शो त्याचा पाहायला मिळाला, कारण बॅक टू बॅक दुसऱ्या सामन्यामध्ये विशेष काही तो करू शकलेला नाही.
थोड़ा सा कहीं ना कहीं धैर्य का अभाव नजर आया है उनकी बल्लेबाजी में। पहली गेंद पर 2 रन आ चुके थे। थोड़ा सा मैं समझता हूँ कि उनको क्रीज पर टिके रहना ज़रूरी था, क्योंकि इससे पहले भी उनका जो ट्रैक रिकॉर्ड है वो कुछ उतना अच्छा नहीं है। तो ऐसे में कहीं ना कहीं दबाव तो था उनके ऊपर, लेकिन एक आक्रामक शॉट खेलने का प्रयास on the rise crease box में से ही बल्ला चलाया था उन्होंने। सामने मिड ऑफ को क्लियर करते हुए छक्का जड़ना चाहते थे, वो लॉन्ग ऑफ के ऊपर से खेलना चाहते थे, लेकिन ऊंची चली गई और समय मिला वहां पर किशोर मुकादम को। अच्छे फील्डर माने जाते हैं किशोर मुकादम, कोई गलती उन्होंने नहीं की।
दो पर लगा है पहला झटका RK free hit and MJ sports को।
संयमची कमी आपल्याला पाहायला मिळाली होती, कारण साहिद शेखला खेळपट्टीवर टिकून राहणं खूप महत्त्वाचं होतं. अ, कदाचित पावर प्लेचा षटक होता आणि त्याचा फायदा उचलण्याचा प्रयत्न त्याच्याकडून, अ, केला जाणार होता आणि तेच चित्र तिथे पाहायला देखील मिळालं होतं. मात्र क्लिअर करता आलं नव्हते सीमारेषा लाईन त्याला आणि परिणाम स्वरूप आपण पाहतोय झेलपाच रूपाने तो बाद होऊन पॅलमध्ये परतलेला आहे.
नए बल्लेबाज कप्तान वैभव पाटिल आए हैं नंबर तीन पर खेलने के लिए। अब उम्मीद है कप्तान से रहेंगी। एक कप्तानी पारी क्या खेल पाएंगे वैभव पाटिल, ये निश्चित रूप से एक बड़ा, बहुत बड़ा सवाल बना हुआ है। करिश म्हात्रे एक और बेहतरीन बल्लेबाज इस समय नॉन स्ट्राइकर से इन पर विकेट की खुराक मिलने के बाद अगली गेंद लेकर सूरज केने। शॉर्ट आर्म पुल, गेंद हवा में और गेंद मैदान के बाहर गुल, शानदार छक्का।
सुरेख फटका आपल्याला पाहायला मिळतोय. हाल्या हल्ल्या षटकारांना आपला अकाउंट ओपन करताना आपण पाहतोय वैभव पाटील कोहिनूर ऑफ कोलिवली षटकारांना आपलं खातं उघडतोय.
लेंथ बॉल अंदर की तरफ आती हुई गेंद थी ये, बहुत बढ़िया पोजीशन में आकर शॉर्ट आर्म पुल का इस्तेमाल किया उन्होंने। मुश्किल स्ट्रोक होता है, ज़्यादातर हम देखते हैं कि शॉर्ट पिच गेंद जब मिलती है तो बल्लेबाज पुल शॉट खेलते हैं, लेकिन यहाँ पर एक अच्छी लेंथ पर गिरी हुई गेंद, देखिए कितने जल्दी पोजीशन में आ गए थे। हालांकि बैकफुट पर पूरी तरह से जाने के लिए उनके पास समय भी नहीं था, लेकिन बैट स्पीड उनका बहुत कमाल का था और टाइमिंग लाजवाब, पेस को अच्छी तरह से कनेक्ट किया।
अगदी बरोबर, तिन्ही गोष्टी आपल्याला पाहायला मिळत आणि चेंडूला लवकरच पिक देखील केलं होतं. पिकअप शॉट आपल्याला पाहायला मिळतोय वैभव पाटीलच्या बॅटमधून.
और ये वो चीज़ है, लेंथ को जल्दी पिक करना आपको कोई सिखा नहीं सकता है, कितना भी बड़ा कोच क्यों ना हो, गेंद की लेंथ को पिक करना ये आपकी एक नैसर्गिक क्षमता होती है, जो कि अद्भुत है वैभव पाटिल की। इस बार लो फुल टॉस ड्राइव किया, मिड ऑन के फील्डर तेजी से झपटे हैं, डायरेक्ट हिट की जरूरत थी, जेडी का निशाना चूकता हुआ।
रिस्की धाव होती खरं तर, जोखीम पत्करली होती. शॉट खेळल्यानंतर लगेच, अ, धावती सुटला होता फलंदाज या परमेश्वर एकदा रिप्लेमध्ये. लॉर्ड फुलटा चेंडू होता, बरोबर मधोमध बॅटच्या घेता देखील आलं नव्हतं.
आउट ही थे यदि गेंद स्टंप्स पर लगती तो। बहुत पीछे नजर आ रहे थे, रिप्ले में स्पष्ट पता चलता हुआ। टेलीकास्ट लाजवाब है PRINCE MOVIES का, जितनी भी तारीफ की जाए उतनी कम PRINCE MOVIES की। नौ पर एक RK free hit and MJ sports चौंसठ रनों का पीछा करते हुए। आवश्यक रन रेट जो है वो ग्यारह के थोड़ा सा अंदर है, ग्यारह के करीब है, उस पर एक निगाह रखना बहुत ही ज़रूरी।
हवा में गेंद मिड ऑफ पर एक बार फिर से जबरदस्त कैच। किशोर मुकादम ने ये दूसरा कैच लपका है इस पहले ओवर में। एक और विकेट धराशायी होता हुआ करेश मात्रे भी लौटते हुए पेविलियन की राह पर।
इथे स्टेट खेळण्याचा प्रयत्न आपल्याला पाहायला मिळाला होता. करेश मात्र या अगोदर स्टेट खेळताना शाहिद शेख देखील बाद झाला होता आणि दोन्ही झेल किशोर मुकादम यांनी पकडले आहेत. बंदे में दम नाम है किशोर मुकादम.
शाहिद ने जब स्ट्रोक खेला तो ऊंचाई ज़्यादा रही थी उनके स्ट्रोक में, और इन्होंने जब स्ट्रोक खेला है तो ऊंचाई थोड़ी ज़्यादा चाहिए थी, लेकिन ऊंचाई कम रही, एलिवेशन जितना चाहिए था उतना बना नहीं पाए। खड़े खड़े ऑन द राइज प्रहार किया था सामने, ज़बरदस्त कैच। मिड ऑफ को थोड़ा सीधा भी रखा गया था, लेकिन क्या पूर्वानुमान था वहाँ पर किशोर मुकादम का। जैसे स्ट्रोक खेला गया था उन्होंने अपनी दाहिनी तरफ जाना मूव कर दिया था, शुरू कर दिया था और ज़बरदस्त कैच। दूसरी सफलता सूरज केने के खाते में। दोनों भी सलामी बल्लेबाज पहले ही ओवर में पेविलियन में लौट चुके हैं। नौ पर दो।
नाजूक स्थिती आपण पाहतोय की कारण दोन्ही सलामीचे फलंदाज तंबूच्या आश्रयाला आपल्याला पाहायला मिळत आहेत. करेश म्हात्रे वॉल ऑफ भादवड वॉल मात्र बनवू शकला नाही. इथे मात्र वॉल पाडताना आपण पाहतोय सूरज केने याला.
नए बल्लेबाज दानिश काजी बहुत ही अनुभवी खिलाड़ी है, बायात के विस्फोटक बल्लेबाज, अपने स्वाभाविक खेल के लिए जाने जाते हैं, अपने पिंच हिटिंग के लिए काफ़ी मशहूर है दानिश काजी। कटर अंतिम क्षणों में बल्ला अड़ाया और तेज सिंगल यहाँ पर, ओवर थ्रो, दूसरा रन भी शायद लेना चाहेंगे। फील्डर बहुत दूर है, लेकिन यहाँ पर फिर भी मौका है। ओ हो हो, रन आउट होते होते बच गए दानिश काजी।
बाल बाल बचे, कारण इथे संधी निर्माण झाली होती, मात्र संधीचं सोनं तिथे करता आलं नाही.
और इसके साथ ही पहले ओवर का खेल समाप्त होता हुआ रन संख्या ग्यारह, दो विकेटों के नुकसान पर। R K free hit and MJ sports, R K free hit and MJ sports और NK SPORTS KHANDWAL के बीच में ये मैच चलता हुआ, और दोनों भी टीमों का अभी तक खाता खुला नहीं है पॉइंट्स टेबल में। NK SPORTS KHANDWAL टीम ने इससे पहले दो मैचेस खेले हैं, दोनों में शिकस्त मिली है। R K and MJ sports अपना दूसरा मैच खेल रही है, पहले मैच में उनको भी हार मिली है। बहुत महत्वपूर्ण मुकाबला है दोनों भी टीमों के दृष्टिकोण से।
अगदी बरोबर आहे. विजयाच्या प्रतीक्षेत दोन्ही संघ आपल्याला पाहायला मिळतात. जी आवश्यक सरासरी अजय हवी ती सरासरी मात्र पाहायला मिळते. मात्र आपण पाहतोय मायनस पॉईंट दोन्ही सलामीचे फलंदाज इथे मात्र गमावले आहेत फलंदाजी करणाऱ्या संघाने.
जी हाँ, ये बहुत बड़ा उनको झटका लगा है कि दोनों भी प्रारंभिक बल्लेबाज आउट हुए हैं। करिश मात्रे भी आउट हुए हैं और all India icon player Shahid Sheikh भी सस्ते में पेविलियन में लौट चुके हैं। दो रन शाहिद ने बनाए, खाता नहीं खोल पाए करिश मात्रे। वैभव सात पर BATTING करते हुए एक छक्का जड़ा है वैभव पाटिल ने। दानिश काजी दो पर बल्लेबाजी करते हुए और थोड़ा किस्मत का साथ मिला है दानिश काजी को, वैभव को भी किस्मत का साथ मिला है। दोनों भी रनआउट होते होते बच गए हैं, तो उसका फायदा उठाना जरूरी है। एक अच्छे पार्टनरशिप की दरकार है इस समय R K free hit and MJ sports को। नेवर लेकर all India icon player JD Jaydeep Bhondivale.
Jaydeep पेटूचं दुसऱ्या षटकासाठी जबाबदारी मात्र जेडीकडे सोपवण्यात आलेली आहे. पहिल्या षटकामध्ये सूरज केने यांनी दोन्ही सलामीवीरांना तंबूचा रस्ता दाखवलेला आहे आणि इथे मात्र आपण होते जेडी जयदीप दुरोच्या टोकावरून सज्ज होतोय. वैभव पाटील इथे मात्र मिस टाइम फटका फटका फसलेला आहे या यष्टीरक्षक चेंडू खाली आणि आणखीन एक फलंदाजाला जावं लागेल तंबूच्या आश्रयाला. Vaibhav Patil back to pavilion.
JD की पहली गेंद आगे रखी हुई गेंद थी और उस पर प्रहार करने की कोशिश, जबकि विकेट पर टिके रहने की आवश्यकता थी। कप्तान यहाँ पर गलती कर बैठे, बड़ा हिट चढ़ना चाहते थे, थोड़ा सा यहाँ पर धीमी गति से गेंद को डाला था, ऊपर लगी बल्ले के और अच्छा कैच सूरज केनी जूनियर द्वारा। फ्रंट ऑन व्यू से देखते हैं, सामने वाले एंगल से ये देखिए, बल्ले के बीचों बीच ले ही नहीं पाए। अच्छा कैच, थोड़ा सा पीछे भागना पड़ा था विकेट कीपर को। कप्तान आउट होकर पेविलियन में लौटते हुए संकट में फंस गई है। चौसठ रनों का पीछा करते हुए इस मैच में R K free hit and MJ sports ग्यारह पर तीन, कप्तान ने बनाए सात रन।
हा टॉपवर जे तिन्ही फलंदाज बाद होऊन डगआउटच्या आश्रयाला गेलेले आहेत, संकटामध्ये सापडले. नक्कीच आपण पाहतोय या R K N M J sports. नवीन बॅटर आता मात्र हिमांशू पाटील मॅन फ्रॉम आलिमघर खेळपट्टीवर येतो. एक भागीदारीची खरं तर आवश्यकता आहे, कारण दोन फलंदाज लवकर बाजूला होते. असं वाटत होतं की वैभव पाटील आणि दानिश काजी यांच्यामध्ये भागीदारी होईल, मात्र तीही भागीदारी होऊ शकलेली नाही
और अब दोनों भी बायात के बल्लेबाज क्रीज पर आपको नजर आएंगे, दानिश काजी और हिमांशु पाटिल। हिमांशु पाटिल एक अच्छे ऑलराउंडर की भूमिका अदा कर सकते हैं अपनी टीम के लिए। खासतौर पर ग्रामीण क्रिकेट में कई बार ऑलराउंडर की भूमिका अदा की है उन्होंने जरीमरी आलिमघर के लिए।
आणि तीच आता नितांत आवश्यकता इथे येऊन टेपलेली आहे. हिमांशू पाटीलकडूनही भरपूर अपेक्षा असणार आहेत, कारण संकटातून संघाला बाहेर काढावं लागेल या जोडीला. खास करून हिमांशू पाटील याच्याकडे लक्ष असणार आहे. जयदीप केवळ चेंडूला दिशा दिलेली आहे या मेडिकल क्षेत्रामध्ये. छोट्या बॅकलिपचा वापर इथे मात्र मिसफील्ड आणि परिणामस्वरूप इथे एक धाव होते ते दोन धाव फलंदाज पूर्ण करतायत.
थोड़े से निराश रहेंगे गेंदबाज जेडी, क्योंकि इस गेंद पर एक ही रन बनना चाहिए था, लेकिन डीप मिड विकेट पर हल्का सा फंबल हुआ, उसका फायदा उठाया हिमांशु पाटिल ने। दो रनों से अपना खाता खोला है। सूझबूझ भरी बल्लेबाजी की जरूरत है इस समय R K free hit and MJ sports को।
इथे मात्र भेट होते एक्स्ट्रेक्षक आणि तोपर्यंत एक धाव फलंदाज पूर्ण करतायत. बॅटला नक्कीच चेंडूचा स्पर्श झाला होता.
जी हाँ, अंतिम क्षणों में उस गेंद पर अपना बल्ला लगा दिया था हिमांशु पाटिल ने। थोड़ी धीमी गति से डाली हुई गेंद थी और कोन बनाती हुई थोड़ी बाहर की तरफ निकल रही थी। पहले ऐसे लगा कि शायद छोड़ देंगे हिमांशु, लेकिन आखिरी क्षणों में उन्होंने तय किया कि इसको खेलना है, खेला और सिंगल बटोर लिया।
यावेळी सामना करेल फलंदाज दानिश काजी. इथे या कार्पेचे सहारे चेंडू जातोय या गली रिजनमध्ये. थर्टी सर्कलमध्ये चेंडू अडवला जातोय. एकेरी धावेने दोन्ही फलंदाजांनी हलता धावफलक हलता ठेवलेला आहे
जोखिम उठाने का कोई प्रयास नज़र नहीं आ रहा है और वो सही सोच भी मानी जा सकती है। पिछली तीन गेंदें खासतौर पर जिस तरह से हमने देखा है कि दोनों भी बल्लेबाजों ने काफ़ी संभल कर खेला है, पारी को स्थिरता देने की आवश्यकता है।
आणि संयम बाळगावं लागेल या दोन्ही फलंदाजांना. इथे मात्र पुन्हा एकदा भेट होतोय एक्स्ट्रेक्षक एक धाव पूर्ण, दुसरी धाव करण्याचा नक्कीच संधी निर्माण झालेली आहे आणि त्या संधीचं सोनं करताना दुसरी धाव देखील पूर्ण. पंचांचा वाईटचा देखील इशारा आलेला आहे, म्हणजे तीन धावा धावफलकामध्ये ॲड केल्या जातील. धावसंख्या अठरा.
18 रन 3 विकेटों के नुकसान पर। देखिए ये रन्स जो है ओवर थ्रो के रन्स हम देख रहे हैं वो काफ़ी चुभ सकते हैं। मैच यदि क्लोज चला गया और यदि मैच से आपको हाथ धोना पड़ा NK SPORTS KHANDWAL को, तो कहीं ना कहीं ये रन्स उसमें क्रूशल साबित हो सकते हैं।
अगदी बरोबर आहे. मिस्टर एक्स्ट्रा नक्कीच कारणीभूत ठरू शकतात त्यावेळेला. इथे केवळ चेंडूला दिशा दिलेली आहे मेडिकल सत्रामध्ये एका धावेसाठी.
अच्छी बल्लेबाजी करते हुए हिमांशु पाटिल समझ रहे हैं सिचुएशन को, सिचुएशन को पढ़ते हुए अपने आप को परिस्थितियों के अनुसार ढालने की कोशिश, छोटी बैकलिप का लगातार इस्तेमाल कर रहे हैं और जेडी के विरुद्ध किसी भी तरीके का आक्रमण करने की कोशिश नहीं उनकी, स्ट्राइक को रोटेट करने का प्रयास जारी है।
नक्कीच स्ट्राईक रोटेट केली जाते, जोखीम पत्करली जात नाही. इथे मात्र ऑन साईडला खेळण्याचा प्रयत्न, एक चोटी धाव फलंदाज पूर्ण करतायत.
बल्ले का एज लगा था और उसके बाद गेंद पैर पर टकराई थी। सिंगल मिला अंतिम गेंद पर दानिश काजी को। दानिश वैसे ज़्यादा देर के लिए खामोश रहते भी नहीं है, आक्रमण करने का प्रयास किया था उन्होंने आखिरी गेंद पर, लेकिन केवल एक रन मिला है। दौर की समाप्ति, स्कोर 20 रन 3 विकेटों के नुकसान पर।
आव्हान चौसष्ट धावांचा आणि वीस धावा धावफलकावर पाहायला मिळत आहेत.
पहले दो ओवर्स के लिए 12 मिनट का वक्त खर्च किया गया है। 3 सफलताएं प्राप्त कर चुके हैं गेंदबाज। जयदीप के खाते में एक सफलता, एक ओवर में 9 रन खर्च किए उन्होंने। पहले ओवर में 11 रन देकर 2 सफलताएं प्राप्त की सूरज केनी सीनियर ने और आक्रमण अपना जारी रखते हुए सूरज केनी सीनियर।
उनका ये दूसरा और आखिरी ओवर। चाहेंगे कि कुछ और विकेट्स अपने खाते में डाले जाए और अपनी टीम की स्थिति को और मजबूत किया जाए। बचे हुए चार ओवर्स में चवालीस रनों की आवश्यकता है मैच को जीतने के लिए RK free hit and MJ sports को, यानी कि ठीक ग्यारह रन प्रति ओवर के हिसाब से रन्स बनाने हैं। फिलहाल जो करंट रन रेट है वो दस रन प्रति ओवर का है, तो कोई ज़्यादा फासला तो नहीं है, लेकिन तीन बड़े बल्लेबाज आउट हो चुके हैं, वो कहीं ना कहीं एक दबाव बना है। बल्ले के अंदर लगी है लेकिन गैप में निकल रही है, लॉन्ग लेग क्षेत्र में फील्डर पहुंचे हैं वहां पर, बाउंड्री लाइन के करीब अच्छा क्षेत्र रक्षण, एक ही रन लेने का अवसर दानिश काजी के पास। तो ये एक रणनीति हो सकती है कि दानिश काजी आक्रमण करेंगे और हिमांशु जो है एक छोर संभाल कर खड़े रहेंगे, स्ट्राइक को रोटेट करने की जिम्मेदारी उनके कंधों पर।
नक्कीच ती रणनीती देखील असू शकतोय, मात्र एखादा लूज चेंडू त्याचा समाचारी हिमांशू पाटील घेऊ शकतोय.
जी हाँ, और वो करना भी होगा क्योंकि आस्किंग रेट थोड़ा बढ़ता भी जा रहा है। खूबसूरत गेंद, इस बार गलत लाइन पर खेल बैठे, टैप करना चाहते थे ऑफ साइड में।
चांगला चेंडू, अगदी आउट साईड ऑफ स्टंप हा चेंडू हाताळला होता आणि फलंदाज पूर्णपणे चकित बीट झाला होता.
अच्छी रफ्तार के साथ और बहुत सधी हुई लाइन पर यह गेंद थी, ऑफ स्टंप के थोड़ा बाहर रखा था। कभी-कभी ज़्यादा सावधानी भी खतरे से खाली नहीं होती है। अगली गेंद लेकर Suraj, right arm over the wicket. एक और शानदार गेंद, इस बार फुलर लेंथ बीट किया बैट्समैन को, विकेट कीपर से हुई है गलती, उसका फायदा मिलता हुआ एक रन चुरा लिया। बाईस का इशारा अंपायर गोकुल पाटिल द्वारा, स्कोर बढ़ता हुआ बाईस रन तीन विकेटों के नुकसान पर। कमाल की गेंदबाजी कर रहे सूरज केने सीनियर।
नक्कीच पहिले षटक, अ, पी वनचं त्याने चांगलं हाताळलं होतं, ज्या षटकामध्ये त्यांनी दोन सफलता अर्जित केलं होतं आणि आपल्या स्पेलमधील शेवटचं षटक घालण्यासाठी आलेलं आहे आणि शेवटच्या षटकामध्ये तिखट मारा करताना आपल्याला पाहायला मिळतोय.
गेंदबाजी बहुत ही उम्दा हो रही है, लेकिन विकेट कीपर द्वारा जरूर लगातार गलतियां देखने को मिल रही है। ओवर थ्रो के कुछ रन्स लुटाए गए हैं। ओ, इस बार पेस परिवर्तन, कटर का इस्तेमाल, दानिश काजी को छकाया है। जबरदस्त गेंदबाजी, बहुत अच्छा मिश्रण सूरज केने द्वारा।
गतीमध्ये परिवर्तन नक्कीच पाहायला मिळाला होता.
उंगलियां फेरी, दानिश काजी से गेंद को दूर लेकर चले गए थे। इस बार ऊपर लगी है, फील्डर गेंद के नीचे, शॉर्ट फाइन लेग पर आसान सा कैच और बैट्समैन आउट दानिश काजी।
आणि इथे मात्र आपण पाहतोय स्ट्रगल करताना दिसत होता दानिश काजी आणि त्या दडपणाखाली ह्या विकेट त्याने फेकलेला आहे.
अतिरिक्त गति और अतिरिक्त उछाल देखने को मिला। हार्ड लेंथ पर गेंद रखी थी सूरज खेने ने और दानिश की नजरें नहीं थी। स्ट्रोक खेलते समय गेंद पर आंखें हट गई थी, टॉपेज हुआ और एक आसान सा कैच जयेश के लिए। 22 पर गिरा है चौथा विकेट। अभी भी 42 रन और चाहिए मैच को जीतने के लिए RK free hit and MJ sports को। तीसरे ओवर का खेल इस समय समाप्ति की तरफ बढ़ता हुआ, मात्र एक गेंद शेष है सूरज केने सीनियर के स्पेल में। क्या कमाल का स्पेल घटा है, 12 रन केवल खर्च किए हैं और 3 सफलताएं प्राप्त की है। नए बैट्समैन दाहिने हाथ के बल्लेबाज अकबर शेख। लोकल टॉस, अच्छा ड्राइव, कवर ड्राइव करते हुए गेंद जा रही है डीप कवर में, फील्डर वहां पर मौजूद है, दूसरे के लिए पलटे हैं। बढ़िया रनिंग बिटवीन द विकेट्स, शानदार दौड़ विकेटों के बीच में और 2 रन पूरे होते हुए 2 रनों से खाता खुला अकबर शेख का और इसके साथ ही ये सफल स्पेल समाप्त होता हुआ सूरज केनी सीनियर का। 2 ओवर में 14 रन देकर 3 सफलताएं अर्जित की। 3 ओवर के पश्चात स्कोर है 24 रन 4 विकेटों के नुकसान पर और अब बचे हुए 3 ओवर्स में 40 रनों की जरूरत।
तीन षटकामध्ये चोवीस धावा आणि येणाऱ्या तीन षटकामध्ये इथून बरोबर चाळीस धावांची आवश्यकता आहे हा सामना जिंकण्यासाठी R K and M J sports या संघाला.
नियमित अंतराल पर विकेटें गिरती जा रही है। पहला विकेट 2 पर गिरा, दूसरा 9 पर, तीसरा 11 पर और चौथा विकेट 22 पर गवा दिया है RK free hit and MJ sports ने।
हिमांशू पाटील आणि अकबर शेख ही जोडी सध्या मैदानामध्ये आणि आता मात्र या जोडीवर पूर्णपणे मदार असणार आहे. जर हा सामना जिंकायचा असेल R K and M J sports संघाला तर या जोडीला नक्कीच खेळपट्टीवर टिकून राहावं लागेल आणि एक चांगली भागीदारी देखील करावी लागेल.
विकेटें लगातार गिर रही है, इसीलिए हम देख रहे हैं कि करंट रन रेट में भी गिरावट आ रही है और आस्किंग रेट जो है वो लगातार बढ़ता जा रहा है। जब बल्लेबाज क्रीज पर टिक जाते हैं तो यहाँ पर, अ, इस विकेट में रन्स ज़रूर है बल्लेबाजों के लिए। ज़रूर गेंदबाज भी विकेट से थोड़ा फ़ायदा ले रहे हैं, खासतौर पर अंडर फ्लड लाइट्स। कई गेंदबाजों ने बहुत अच्छी गेंदबाजी की है इस पूरे टूर्नामेंट में। 3 गेंदबाजों को हमने देखा है जिन्होंने फाइफर लिया है, मनोज घाटाल, सुहास पवार और BHAVESH PAWAR।
गोलंदाजीमध्ये बदल राज पाटील गोलंदाजी मार्गवर पाहायला मिळतोय. असं वाटत होते की जे डी एला कंटिन्यू ठेवतील, मात्र तसं काही पाहायला मिळत नाही. राज पाटील याला नक्कीच गोलंदाजी मार्गवर आणलं गेलेलं आहे.
ये एक रणनीति का हिस्सा है कि जेडी का जो एक ओवर है वो बचा कर रखा गया है डेथ ओवर्स के लिए। और वैसे भी डेथ ओवर्स में कमाल की गेंदबाजी करते हैं जेडी। ऑल इंडिया फॉर्मेट में हम कई बार देख चुके हैं आखिरी ओवर में छः रन, आठ रन, दस रन कई बार बचा चुके हैं।
आणि तेच कारण त्याला राखून ठेवलेलं आहे, त्याचं षटक राखून ठेवलेलं आहे. स्विंग अँड मिस, चांगला चेंडू आणि चांगल्या चेंडूने सुरुवात राज पटेल करताना आपल्याला पाहायला मिळतोय.
राज के लिए कल का जो मैच था उतना अच्छा गुजरा नहीं था। उन्होंने फुल टॉस से शुरुआत की थी, बीमर पर छक्का भी लगा था, उसके बाद फ्री हिट गेंद पर भी छक्का लगा था, लेकिन आज उन्होंने गेंदबाजी अच्छी की है। पिछले मैच में बढ़िया गेंदबाजी की थी।
राज क्लीन बोल्ड, बेल्स क्या जली मानो बल्लेबाज का दिल जल उठा, वह ताज नहीं वह राज बोलिए.
जबरदस्त गेंद है हिमांशु पाटिल, फुलर लेंथ की गेंद ऑफ स्टंप के थोड़ा सा बाहर रखा था, क्रीज में बहुत पीछे खेल रहे थे और थोड़ा सा हेलीकॉप्टर स्ट्रोक की तरह वो शॉट जमाने का प्रयास था। बहुत बड़ा इनसाइड एज लगा और गेंद सीधे जाकर स्टंप्स पर टकराई है। हिमांशु पाटिल जो लग रहा था कि एक सूझबूझ भरी पारी खेल रहे हैं, वे भी पेवेलियन में लौटते हुए पारी पूरी तरह से लड़खड़ाती हुई आर के फ्री टेन एम जे स्पोर्ट्स की चौबीस पर पांच। नए बल्लेबाज आए हैं चिराग माली।
बिग बर्ड ऑफ राणाला चिराग माली आता मात्र मिडल ऑर्डरमध्ये पाहायला मिळतोय. अकबर शेख आणि चिराग माली ही जोडी मैदानामध्ये. धावसंख्या चोवीस आणि चोवीसवर निम्मा संघ गारद झालेले आहे. पाच फलंदाज बाद होऊन फॅलमध्ये परतलेले आहेत. सोळा चेंडूचा खेळ शिल्लक आणि सोळा चेंडूमध्ये इथून अजूनही चाळीस धावांची आवश्यकता आहे. इथे मात्र सुरेख फटका बिग बर्ड ऑफ राणाच्या बॅटमधून बिग षटकार.
शानदार उपयोग किया है और जोरदार फ्लिक शॉट लगाया है, दूर गगन की छाव में गेंद को भेज दिया है। आते ही चिराग माली ने शानदार छक्का, सिक्सर से अपने पारी का आगाज करते हुए चिराग माली। और इसी तरह के शॉट्स की ज़रूरत भी है क्योंकि आस्किंग रेट काफ़ी बढ़ता जा रहा है और दो तीन ऐसे स्ट्रोक्स आएंगे तो फिर बल्लेबाज अच्छा फील करेंगे और गेंदबाज जो है वो थोड़े बैकफुट पर नजर आ सकते हैं।
अखेर बिग बर्डने आपला खातं अकाउंट ओपन बिग शॉटने केलेलं आहे. षटकाने आपलं अकाउंट ओपन केलेलं आहे. संघाची धावसंख्या तीस.
पुन्हा एकदा मोठा फटका खेळण्याचा प्रयत्न, मिस टायमिंग आहे, चेंडू हवेमध्ये, क्षेत्ररक्षक स्वतः गोलंदाज चेंडू खाली, वारवार पलटवार आपण बघतोय, एक तुम्हारे एक हमारे.
एक बड़ा हिट जड़ते हुए थोड़ी उम्मीद जगा दी थी वहां पर RK free hit and MJ sports के लिए चिराग ने, लेकिन मुंह तोड़ जवाब उनको दिया गया है अगली गेंद पर राज पाटिल द्वारा। जबरदस्त वापसी, सिक्सर लगने के बाद ये विकेट टेकिंग डिलीवरी थोड़ा सा पीछे रखा था, लेंथ बॉल थी और धीमी गति से डाली हुई गेंद, फिर से हवाई फायर करने का प्रयास, मिस टाइम कर बैठे और अच्छा कैच खुद गेंदबाज ने लपकाया और देखिए जश्न उनका <laughs> गुस्सा उतार दिया। कटर थी, बाहर की तरफ निकल रही थी गेंद। चौदह गेंदों का खेल शेष है और जीतने के लिए अभी भी चौंतीस रनों की जरूरत, लेकिन केवल चार विकेटें बची है।
लेकिन, अ, अभी भी हम कह सकते हैं अजय गरत के मैच में अभी काफ़ी दम है।
दम तो है, लेकिन मैच जीतना है तो बल्लेबाजों को अपना दमखम दिखाना होगा। किरण आए हैं नए बल्लेबाज, कल इन्होंने अच्छी BATTING की थी, दो छक्के जड़े थे।
राज पाटिल स्विंग करने की कोशिश, बाहर निकलती हुई गेंद, डॉट गेंद। इस तरह की स्थिति में अजय गरत अगर डॉट गेंदें आएंगी तो बल्लेबाजी पे दबाव बढ़ जाएगा।
जी हाँ, बिल्कुल सही कहा आपने। फिर से कटर का इस्तेमाल, टप्पा पड़ने के बाद बाहर की तरफ निकलती हुई गेंद बायात के बैट्समैन के लिए। अच्छी सोच की गेंदबाजी, ज़्यादा रफ्तार नहीं है राज पाटिल के पास, लेकिन कटर्स का बहुत अच्छा इस्तेमाल किया उन्होंने, अपने लिमिटेशंस में रहते हुए गेंदबाजी की है।
राज पाटिल इस मर्तबा भिंगड़ी शॉट है और गेंद निकल गई है मिड विकेट के ऊपर, छह रन। पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्त।
अपने लॉन्ग लीवर्स का इस्तेमाल करते हुए किरण मडवी, मैन फ्रॉम कवाड़, कल भी इन्होंने दो छक्के जड़े थे जब टीम पूरी तरह से लड़खड़ा रही थी, उन्होंने अच्छी बल्लेबाजी की थी। अक्रॉस द लाइन स्विंग किया, जबरदस्त झन्नाटेदार सिक्सर, दो छक्के लगे इस ओवर में। घटनापूर्ण ओवर रहा, विकेट विकेटें भी मिली राज को, लेकिन इस सिक्सर ने इस मैच में एक नई जान फूंक दी है।
चार ओवर की समाप्ति पे हम देखते हैं तो आरके फ्रीट एमजे स्पोर्ट्स का स्कोर पहुंच चुका है छत्तीस रन, बारह गेंदे और यहां से जीतने के लिए अट्ठाईस रन। मैच अभी भी जिंदा है और वो जो कहते हैं सांस है तो आस है। छत्तीस रन, दोनों बल्लेबाज इस वक्त पिच पे मौजूद हैं, किरण मडवी और उनके साथ अकबर शेख। देखिए अकबर शेख का वो खेल हमने नहीं देख पाए हैं, हालांकि आपको पता होगा कि पहले बीपीएल में कमाल की बल्लेबाजी करते हुए अर्धशतक जड़ा था। देखना है कि पावर हिटर से पावर हिटिंग की तवक्का आरके फ्रीट और एमजे स्पोर्ट लगाए रखी।
अपना सौ प्रतिशत देना होगा यहाँ पर अकबर शेख को ये मैच जीतने के लिए RK free hit and MJ sports को। और अब गेंदबाजी के लिए जेडी एक बार फिर से आते हुए,
खेल की शुरुआत होती हुई मरता क्या ना करता ऑल इंडिया आइकॉन जेडी को बुलाया गया है। जेडी, जेडी का सामना करेंगे अकबर शेख। चार खिलाड़ी सर्कल में, short third man, short fine leg, backward point और स्ट्रेटिश मिड ऑफ। पहली गेंद कोई स्ट्रोक ऑफर नहीं किया, डॉट गेंद।
ये समय गेंदे छोड़ने का कहाँ पर है, अब तो प्रहार करने की ज़रूरत है। वाइट समझकर छोड़ दिया था, लाइन को जज ही नहीं कर पाए, काफ़ी अंदर थी।
अच्छा निर्णय अंपायर गोकुलदास पाटिल का। जेडी मुकाबला चल रहा है NK SPORTS KHANDWAL बनाम RK FREE HIT and MJ SPORT। JD की गेंद गजब की गेंद थी, गजब की गेंद थी, आगे रखी हुई गेंद थी और कांटा बदला था गेंद ने।
इस बार थोड़ा सा पीछे भी रखा था उन्होंने, थोड़ा अतिरिक्त उछाल भी था, अक्रॉस द लाइन खेलने का प्रयास, अच्छी विकेट कीपिंग वहां पर, बैट्समैन पूरी तरह से बीट होते हुए अकबर शेख।
जेडी इस मर्तबा उछाल दिया इनफील्ड के ऊपर से और गेंद चली गई है छह रनों के लिए, नाप तोल के मारा हुआ सिक्सर।
अकबर का पलटवार, दो डॉट गेंदे खेलने के बाद जड़ा है छक्का और अब समीकरण नौ गेंदे शेष, जीतने के लिए चाहिए RK FREE HIT and MJ SPORTS को बाईस रन।
नौ गेंदे बाईस रन। जेडी की अकबर ने पिछली गेंद पे खबर ली, पहली दो गेंद पे खबरदार किया था अकबर को। जेडी मुड़ते हुए ऑफ स्टंप के बाहर, फिर शॉट नहीं खेला है।
और देखिए उनके काफी करीब थी ये गेंद, ऑफ स्टंप के काफी बाहर निकल चुके थे पहले ही। दूसरी मर्तबा इस ओवर में गेंद को छोड़ा है और दोनों भी गेंदें डॉट रही है। एक छक्का लगा है लेकिन तीन डॉट गेंदें खेली है अभी तक इस ओवर में अकबर शेख ने।
दो गेंदें जिस तरह अकबर शेख ने छोड़ी है, ऐसा लग रहा है कि डिवाइडर पे इनको अब नजर रखना होगी।
जेडी अकबर को बल्ले के अंदर लगी है, कारपेट के जरिए आउटफील्ड में गई है, एक रन बना, एक से ज्यादा कुछ भी नहीं। अब सात गेंदे और इक्कीस रन। हालांकि अकबर शेख वही बैट्समैन है जिन्होंने पिछले सीजन में बीसी फोर फॉर्मेट में फाइनल में आखिरी ओवर में बीस रन के ऊपर लिए थे और फाइनल जीताया था Raees builder and developer trophy में।
काबिलियत तो है उनके अंदर कि लगातार बड़े हिट्स लगा सकते हैं, लेकिन सामने गेंदबाज जेडी, चतुर चालाक जेडी जबरदस्त गेंदबाजी करते हुए अभी तक सिर्फ सात रन खर्च किए हैं पहली पांच गेंदों पर इस ओवर में। पहला ओवर भी काफ़ी अच्छा घटा था, नौ रन देकर एक सफलता प्राप्त की थी। समीकरण सात गेंदें शेष, जीतने के लिए चाहिए इक्कीस रन और स्ट्राइक है इस समय बायात के बल्लेबाज किरण के पास। किरण भी अपने लॉन्ग हैंडल का अच्छा इस्तेमाल करते हैं, एक छक्का जड़ चुके हैं।
जेडी मुड़ते हुए सामना करेंगे किरण मडवी। सात गेंदे इक्कीस रन, एकाएक मैच बनता हुआ नजर आ रहा है। अगर इस पे बड़ा शॉट आया ना तो आखिरी और थ्रिलिंग क्लाइमैक्स। फ्लिक कर दिया है, गेंद अंदर ही है और आउट हो गए किरण मडवी। हालांकि एक लम्हे के लिए लगा था कि शायद ये गेंद बाहर जाए, ताकत को नहीं झोंक पाए थे और ताकत लगाने का मौका भी नहीं था क्योंकि गेंद बिल्कुल पैरों में थी।
जहां लेग स्टंप की दिशा में यह फुलर लेंथ गेंद थी, पैरों की तरफ गेंद आ रही थी, फ्लिक किया था, स्क्वायर लेग बाउंड्री लाइन के बाहर भेजना चाहते थे लेकिन थोड़ी सामने चली गई, डीप मिड विकेट की तरफ गेंद चली गई। टाइमिंग हंड्रेड परसेंट नहीं थी और अच्छा कैच बाउंड्री लाइन के नज़दीक वहां पर फील्डर द्वारा पराग थे गेंद के नीचे, कोई गलती नहीं की उन्होंने। जेडी के खाते में दूसरी सफलता। अब छह गेंदें शेष है, पांच ओवर का खेल समाप्त हो चुका है और पांच ओवर के लिए जो समय लिया गया है ज़्यादा लिया गया है, पच्चीस मिनट से ज़्यादा समय लिया गया है, जिस वजह से एक अतिरिक्त खिलाड़ी सर्कल के अंदर आएगा। आखिरी ओवर में इक्कीस रनों की ज़रूरत है R K free hit and MJ sports को।
ऑनफील्ड अंपायर एक खिलाड़ी और अंदर आएगा। हालांकि सुजीत पाटिल अब थोड़ा इत्मीनान महसूस कर रहे हैं डगआउट में।
माननीय श्री विकास बाफना साहब का शुभ आगमन होता हुआ मंच पर आपका भिवंडी प्रीमियर लीग सीजन चार में हार्दिक हार्दिक स्वागत है। इस टूर्नामेंट के प्रस्तुतकर्ता अल्ताफ बाली साहब और बीसी फोर ऑर्गेनाइजिंग कमेटी और पायनियर स्पोर्ट्स क्लब की ओर से आपका हार्दिक स्वागत।
यस,
ये टीम ओनर आप देख सकते हो NK SPORTS KHANDWAL टीम के सुजीत पाटिल थोड़े चिंतित नजर आ रहे हैं इस समय।
और
चेक आणि
साथ में राजू अग्रवाल साहब भी हमसे जुड़ चुके हैं, उनका भी हम हार्दिक स्वागत करते हैं। वेलकम। खेल की शुरुआत होती भी एक ओवर इक्कीस रन और गेंदबाजी के लिए किशोर मुकादम। तालुका क्रिकेट में इस खिलाड़ी को बीपीएल से ही शोहरत मिली।
छह इक्कीस का इक्वेशन सामना करने जा रहे अकबर शेख। इस तरह के इक्वेशन के बहुत खतरनाक बैट्समैन हैं।
जहां सारा दारोमदार इस समय अकबर शेख के कंधों पर।
चेक. आणि शुभ आगमन मंचावर होताना आपल्याला पाहायला मिळतं रईस बिल्डरचे संघ मालक तारिक रईस साहेबांचं इथे शुभागमन झाले. वेलकम साहेब, आपलं BPL मध्ये हार्दिक हार्दिक स्वागत. Over to com box.
Tariq Rais साहब जुड़ चुके हैं। अब पांच गेंदे इक्कीस रन। अच्छी गेंद की थी, सामने रखा था गेंद को, सामने खेलना चाहते थे अकबर शेख। पांच गेंदे इक्कीस रन, हिट आउट और गेट आउट, इस तरह की स्थिति इस वक्त एमजे स्पोर्ट आर के फ्री हिट के पास। स्विंग कर दिया है, क्या गेंद मैदान के अंदर, ओ माय गॉड, ये कैच नहीं, पराग जाधव ने मैच पकड़ा है।
थी सिद्दीक जी, इस पर 6 रन लिखे भी हुए थे, प्रयास हुआ लेकिन परफेक्ट टाइमिंग देखने को नहीं मिली और गजब का कैच पराग जाधव द्वारा।
देखिए, मेरा अपना मानना है कि पराग जाधव की जगह कोई और खिलाड़ी रहता तो शायद ये सिक्सर आता, लेकिन क्रिकेट में अगर और मगर को जगह नहीं, जर आणि तर नहीं चालत, किंतु परंतु का तो सवाल ही नहीं उठता है।
और क्षेत्ररक्षण कितना महत्वपूर्ण हिस्सा है क्रिकेट के खेल में एक टीम के लिए, एक बार फिर से साबित होता हुआ। पिछले मैच में हमने देखा साई विवान के फील्डर्स ने मैच जिताया था अपनी टीम को। मोनिश पाटिल के वो 2 कैच, किरण पाटिल के 2 कैच आखिरी ओवर में गजब की कैचिंग देखने को मिली थी और पूरे मैच में अच्छा क्षेत्ररक्षण साई विवान स्पोर्ट्स ने दिखाया था। क्लोज मैच में जीत मिली थी उनको मैगी 11 के विरुद्ध। 43 पर 8 इस समय RK free hit and MJ sports. 4 गेंदे शेष, जीतने के लिए 21 रनों की जरूरत।
अंपायर एक मिनट के लिए खेल रोकना है। नए बैट्समैन मुनीस आए हैं, जबकि इक्वेशन है चार गेंदे 21 रन। कमाल की बॉलिंग करें किशोर मुकादम।
अच्छी गेंद, कटर थी, बाहर निकली, फिर बीट किया।
जबरदस्त गेंद, इस बार अच्छी खासी फिरकी दी थी गेंद को, ऑफ स्टंप के बाहर रखा और घुमाया बल्लेबाज के सामने से। 3 गेंदे 21 रन, केवल औपचारिकता है शेष। एक बार फिर से हार के कगार पर RK free hit and MJ sports. फिर से टर्न कराया गेंद को, एक और खूबसूरत गेंद। अभी तक कोई रन खर्च नहीं किया है इस आखिरी ओवर में किशोर मुकादम ने, एक विकेट भी चटका चुके हैं। मेडन ओवर डालने का मौका जरूर है उनके पास। मोनिश लगातार बीट होते हुए इस बार बल्ले पर आई है, लेकिन हवा में गेंद, खुद गेंदबाज गेंद के नीचे और बैट्समैन का काम तमाम। नौवां झटका लगता हुआ RK free hit and MJ sports को। अकबर जब सामने थे तो तेज कर रहे थे, लेकिन जैसे ही मोनिश आए तो फिर लगातार गेंदों को फ्लाइट देते रहे हैं और आखिरकार एक और विकेट चटकाते हुए किशोर मुकादम। अभी तक किसी भी गेंदबाज ने मेडन ओवर नहीं डाला है बीपीएल सीजन 4 में। धनराज आखिरी बल्लेबाज क्रीज पर, आखिरी गेंद शेष है। स्लिप में एक खिलाड़ी, शॉर्ट पॉइंट, शॉर्ट कवर में खिलाड़ी, अटैक करने की कोशिश, अंतिम गेंद पर भी विकेट चटकाने का प्रयास। अच्छा शॉट बैकफुट पर जाकर पंच किया है, मेडन ओवर तो नहीं होने दिया है, लेकिन इस मैच को जीत लिया है NK SPORTS KHANDWAL टीम ने। पॉइंट्स टेबल में उनका खाता खुलता हुआ इस जीत के साथ ही पहली जीत NK SPORTS KHANDWAL टीम के नाम। Congratulations team NK SPORTS KHANDWAL and team के ओनर मिस्टर सुजीत पाटिल एंड विवेक पाटिल। 19 रनों से ये मुकाबला जीता है। RK free hit and MJ sports को लगातार ये दूसरी हार मिली है बीपीएल सीजन 4 में। ये रही मैच समरी। NK SPORTS KHANDWAL बनाम RK free hit and MJ sports. पहले बल्लेबाजी करते हुए 63 रन बनाए 8 विकेटों के नुकसान पर NK SPORTS KHANDWAL टीम ने। टॉस हारने के बाद जीतू मालिक की शानदार पारी, 13 गेंदों में 28 रनों का योगदान। सूरज ने 2 गेंदों में 9 रन बनाए थे, एक छक्का जड़ा था। और गेंदबाजी का जहां तक सवाल है, धनराज का स्पेल जबरदस्त था, 12 रन देकर 3 विकेट्स, एक विकेट ज्ञानेश्वर के खाते में, एक विकेट किरण ने चटकाया था। हिमांशु 24 रन देकर 2 विकेट और जवाब में केवल 44 रनों तक पहुंच पाई 9 विकेटों के नुकसान पर 6 ओवर्स में team RK free hit and MJ sports.
Thank you Ajay. आइए दोस्तों, प्रेजेंटेशन सेरेमनी की ओर हम बढ़े। पोस्ट मैच प्रेजेंटेशन सेरेमनी की तरफ हम बढ़ रहे हैं और इस सेरेमनी के लिए मैं आवाज़ देना चाहूँगा विक्की बाफना साहब, राजू अग्रवाल साहब, तारिक रईस साहब, रईस बिल्डर एंड डेवलपर के ओनर और हम्माद रईस साहब, इन सबसे रिक्वेस्ट है कि आपको हमारे प्रेजेंटेशन पार्टी का हिस्सा बनना है। Man of the match Jeetu Mali, 28 run बनाए जीतू माली, आपको आगे आना है तुरंत ही। Man of the match Jeetu Mali, welcome. Hammad Rais, Tariq Rais, Vicky sir and Agarwal ji. आइए Jeetu Mali, man of the match Jeetu Mali, Jeetu Mali come forward please. आइए जीतू, बल्लेबाजी तेज की और आए लेट। आइए हम्माद रईस के हाथों से, आपको यहीं खड़ा रहना है जीतू बीच में। हम ये गिफ्ट हैम्पर दे रहे हैं करसन फ्लोरे राजा मानुस स्पॉन्सर। अब हम आपको चेक देंगे जो आपको तारिक रईस के हाथों से हम दे रहे हैं, जो हमें स्पॉन्सर किया है नगर सेवक कार्य सम्राट सुमित पाटिल जी ने। अग्रवाल जी से रिक्वेस्ट है कि एक हज़ार रुपये दोनों आइए, फिर दोनों आइए, अगर वो दे रहे हज़ार रुपये कैश भी दीजिए। और ये PPL trophy sponsor by Pioneer NBC four. तमाम मेहमानों का शुक्रिया हमसे जुड़ने के लिए। जी तो वाकई में सिर्फ आप ऐसे बैट्समैन थे, लग रहा था कि दूसरे दूसरी पिच पे कह रहे हैं और आप दूसरी पिच पे। कैसा लगा ये मुकाबला जीत के?
अच्छा लगा, जितना ज़रूरी था हमको।
और क्या लगता है बचे हुए दो मुकाबले में क्वालिफाई होने की कोशिश रहेंगी?
हाँ ज़रूर, पूरे टीम को।
जीत को किसके नाम देंगे? ऑल द बेस्ट। ये थे man of the match Jeetu Mali. चलते हैं अपने, देखिए प्लेइंग 11 की मैं लिस्ट आपको बताता चलूं, जबकि आप ये भी हमसे जुड़ चुके हैं मिस्टर 7070 और राइजिंग स्टार भिवंडी के ऑनर तारीफ सैयद साहब, आपका दिल से इस्तेकबाल है। Playing 11 Maggi 11 Jignesh Patel all India icon, Bhavesh Pawar Bhiwandi icon, Vineet Mali choice player, Yash Patil, Ashir Ansari, Jeet Patil, Ajay Bhoir, Bhavesh Bajage, Adesh Geete, Atharva और साथ ही साथ किशन मात्रे। अगर हम प्लेइंग 11 देखते हैं रईस बिल्डर एंड डेवलपर की, Arjun Bangar all India icon, Kapil Kene choice player, Mahendra Mage Bhiwandi icon, Sahiban Fakki, Munaf Shaikh, Hammad Ansari, Sagar Tare, Sahil Shaikh, Aditya Bhoir, Prateek Naik और रितेश धुमाल। ये है दोनों की playing eleven. It's over to you commentary box.
Thank you toss box आणि सिद्दीक बाबे सर. जाऊयात आपण मॅचच्या दिशेनं. पुन्हा एकदा मैदानाची आखणी आणि लाईव्ह स्क्रीनला पाहते.
आइए चलते हैं ग्रैंड एंट्री की तरफ जो इस टीम की अब होने जा रही है। रईस बिल्डर एंड डेवलपर की एंट्री होती हुई साहिबान फक्की, कपिल केने, सागर तरे, सभी खिलाड़ी जलते हुए जारों के बीच में से, कहते हैं कि रोशनी के मीनारों के बीच में से गुजरते हुए। It's over to you.